नमस्कार साथियों, मैं धीरज यादव आप सभी का हमारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Competition Community पर एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। बात करेंगे हम लोग यहाँ पे सेशन थ्री टारगेट एसआई, यानी कि वर्दी पाना क्या है, जिद है, इसको आपको अपनी जिद बना लेना है और इस जिद को पूरा करने के लिए हर संभव प्रयास आपको करना है। जिस प्रकार से आपकी सफलता के लिए यहाँ पे टीम Competition Community पूरी तरीके से डेडिकेटेड है, प्रयासरत है, उसी तरीके से आपको भी अपनी सफलता में क्या करना है, डेडिकेशन दिखाना है, आपको एक दृढ़ संकल्प के साथ में आगे बढ़ते चलना है और अपने सपने को, अपनी सफलता को, अपनी मंजिल को हासिल करना है। तो इसी कड़ी में आज हम लोग यहाँ पे सेशन नंबर थ्री डिस्कस करेंगे रीजनिंग सब्जेक्ट के अंतर्गत, और यहाँ पे आज हम लोग डिस्कस करेंगे दो टॉपिक्स, जिनमें एक होने वाला है आपका डायरेक्शन एंड डिस्टेंस और दूसरे की अगर मैं बात करूं तो दूसरा हम लोग यहाँ पे ब्लड रिलेशन यानी कि रक्त संबंध के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। तो दोनों ही अगर मैं टॉपिक्स की बात करूं तो किसी भी अगर हम कॉम्पिटिटिव एग्जाम की बात करते हैं तो रीजनिंग सेक्शन के ये दो के दोनों ही टॉपिक महत्वपूर्ण भूमिका आपके सिलेक्शन में निभाने वाले हैं, यानी कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से दोनों ही टॉपिक क्या हो जाते हैं, महत्वपूर्ण हो जाते हैं। तो चलिए कुछ बेसिक बातें कर लेते हैं इन टॉपिक से रिलेटेड जो हमें जानना आवश्यक होता है इन टॉपिक्स पर बेस्ड क्वेश्चंस को बना पाने के लिए। तो बात करेंगे सबसे पहले हम लोग यहाँ पे डायरेक्शन एंड डिस्टेंस की। तो जब हम डायरेक्शन एंड डिस्टेंस की बात करते हैं तो हमें पता है कि बेसिकली चार क्या होती हैं, डायरेक्शंस होती हैं। उन डायरेक्शंस की अगर मैं बात करूं तो कौन कौन सी होती हैं, north, east, south and west. यानी कि हिंदी की अगर हम बात करें तो उत्तर, पूर्व, दक्षिण और पश्चिम। साथ ही साथ हमें पता है कि क्या चार सब डायरेक्शंस होते हैं। चार क्या होते हैं, सब डायरेक्शंस होते हैं, यानी कि उत्तर पूर्व यानी कि north east, south east, south west and north west. Hindi की अगर हम बात करें तो उत्तर पूर्व, दक्षिण पूर्व, दक्षिण पश्चिम और उत्तर पश्चिम। ये हो गए आपके आठ डायरेक्शन, जिनमें चार आपके मेन डायरेक्शन है और चार के आपके सब डायरेक्शन है। इन्हीं पर बेस्ड हमें क्वेश्चंस बनाना होता है। कुछ अन्य अगर मैं जानकारियों की बात करूं यहाँ पे तो हमें पता है कि इन डायरेक्शंस को हमने एट इक्वल पार्ट्स में डिवाइड किया है। तो ईच अगर हम डिवीजन की वैल्यू की बात करेंगे तो ईच डिवीजन की जो वैल्यू यानी कि प्रत्येक भाग की जो वैल्यू है वो कितनी हो जाएगी, पैंतालीस डिग्री हो जाएगी। यानी कि जब हम क्या करेंगे, एंगल पर बेस्ड क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे होंगे तो ये एंगल जो है यहाँ पे ईच डिवीजन की जो वैल्यू है ये हमें बहुत ज्यादा हेल्प करने वाला है। ठीक है, क्लियर। इसके अलावा क्या हमें जानना आवश्यक है, तो जब हम लोग शेडो पर बेस्ड क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे तो वहां पे हम लोग शेडो से रिलेटेड भी जो आपके बेसिक कॉन्सेप्ट्स है उनकी चर्चा करेंगे। क्लियर। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो हमें करना क्या होता है, हमें दी गई इंस्ट्रक्शन यानी कि दी गई जानकारी के आधार पर क्या करना होता है, स्ट्रक्चर को ड्रॉ करना होता है। तो जब हम लोग प्रश्न को बनाएंगे तो अन्य जो जानकारियां वहां पे आवश्यक है, अन्य जो अप्रोच है जो हमें लगाना है उसके बारे में हम लोग वहां पे डायरेक्ट क्वेश्चन के साथ साथ चर्चा करते हुए चलेंगे। तो ये एक बेसिक सी जानकारी थी जो कि हमें क्या रखना है, ध्यान में रखना है जब हम प्रश्नों को हल करेंगे। क्लियर। अन्य जानकारियां मैं आपको प्रश्न के साथ साथ प्रश्नों में ही बताता हुआ चलूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ चुका है जो कि पंजाब पुलिस एसआई 2017 में पूछा गया प्रश्न है। अप्रोच पर ध्यान देंगे, जो यहाँ पे मैं आपको कॉन्सेप्ट्स बताऊंगा क्वेश्चन पर, क्वेश्चन से रिलेटेड, उस पर आप ध्यान देंगे, जिससे कि आपको अन्य प्रश्नों में भी क्या हो, हेल्प मिल सके। क्लियर? तो अगर मैं बात करूं यहाँ पे, man walk five kilometre toward south, यानी कि एक व्यक्ति पांच किलोमीटर दक्षिण की ओर चलता है। तो अभी अभी मैंने आपको बताया कि हम लोग चार मेन डायरेक्शंस की बात करते हैं और चार सब डायरेक्शंस की बात करते हैं। डायरेक्शंस कौन कौन सी थी? तो नॉर्थ था, नॉर्थ ईस्ट था, ये हो जाएगा आपका ईस्ट, ये हो जाएगा आपका साउथ ईस्ट, ये हो जाएगा south, south west, west and north west. Clear? अब देखिए ये जो मैप है ये हमें कितना हेल्प करने वाला है, किस प्रकार से हमें इस मैप का क्या करना है, यूज करना है, इसके बारे में हम प्रश्न के साथ साथ चर्चा करते हुए चलेंगे। तो अगर मैं प्रश्न की बात करूं तो बोला जा रहा है man walks five kilometre toward south, यानी कि एक व्यक्ति क्या करता है, दक्षिण दिशा की ओर पांच किलोमीटर चलता है। तो हमें क्या करना है, इस प्रकार से स्ट्रक्चर बना लेना है और ये कितना हो गया, पांच किलोमीटर। ठीक है, आगे की अगर मैं बात करूं, after walking three kilometre he turns and turns to the right, यानी कि पांच किलोमीटर चलने के बाद वो क्या करता है, दाएं मुड़ता है। अब दाएं और बाएं में भी समस्या आती है, तो उस समस्या से कैसे हम यहाँ पे निजात पा सकते हैं, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो अगर आपको दाएं या बाएं में समस्या होगी तो आपको क्या कर लेना है, कॉपी को रोटेट कर लेना है, कॉपी को आपको क्या कर लेना है, घुमा करके सीधा कर लेना है। जो आपका दायां होगा वो इसका दायां होगा, जो आपका बायां होगा वो इसका बायां होगा। यानी कि कॉपी को अगर आप रोटेट करोगे तो ये स्ट्रक्चर आपको इस प्रकार से दिखाई देगा, और इसको जब आप दाएं ओर मोड़ोगे तो ये स्ट्रक्चर इस तरीके से बन जाएगा, और जब वापस से आप कॉपी को घुमाएंगे तो स्ट्रक्चर आपको इस प्रकार से देखने को मिलेगा। तो जैसा कि यहाँ पे बोला जा रहा है कि एक व्यक्ति दक्षिण दिशा की ओर पांच किलोमीटर चलता है, फिर वह दाएं मुड़ता है और तीन किलोमीटर चलने के बाद, यानी कि दाएं मुड़ने के बाद वह क्या करता है, तीन किलोमीटर चलता है, he turns to the left, और तीन किलोमीटर चलने के बाद क्या कर जाता है, अपने बाईं ओर मुड़ जाता है। तो यहाँ पे अगर बाईं ओर की हम बात करें तो किधर आएंगे हम, टूवर्ड्स साउथ जाएंगे, और बाईं ओर चल मुड़ने के बाद क्या करते हैं, पांच किलोमीटर पुनः ये दूरी तय करते हैं। यानी कि बात करें अगर हम बाएं मुड़ने के बाद पुनः पांच किलोमीटर की दूरी इन्होंने तय करी। Now in which direction is he from starting place. तो ध्यान दीजिए, जब कभी भी हमसे दिशा के बारे में पूछा जाएगा, जिस बिंदु के सापेक्ष पूछा जाएगा, हमें उस बिंदु पर क्या कर लेना है, एक मैप बना लेना है। यानी कि स्टार्टिंग पॉइंट हो जाएगा ये, और यहाँ से हमें बताना है उसके अंतिम बिंदु की दिशा। तो यहाँ पे जब हमने मैप बनाया तो इस मैप से अगर आप इस अंतिम बिंदु तक जाएंगे तो मैप के अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं ये दिशा कौन सी है, दक्षिण पश्चिम। यानी कि आंसर की अगर हम बात करें तो क्या हो जाएगा, साउथ वेस्ट, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, तो पहले कुछ दो से तीन प्रश्नों में हम लोग बेसिक कॉन्सेप्ट्स की चर्चा करते हुए चलेंगे और इसके बाद हम लोग डायरेक्ट ही क्वेश्चन को बनाते हुए चलेंगे। तो जब कभी भी किसी भी बिंदु के सापेक्ष आपसे दिशा पूछी जाएगी तो जिस बिंदु के सापेक्ष आपसे दिशा पूछी जा रही है उस बिंदु पे आपको क्या कर लेना है, एक मैप बना लेना है। मैप के अकॉर्डिंग आप यहाँ पे आसानी से डायरेक्शन निकाल सकते हैं। क्लियर? मान लेते हैं किसी प्रश्न में हमसे पूछा गया होता है कि उसके अंतिम बिंदु के सापेक्ष उसके प्रारंभिक बिंदु की दिशा ज्ञात करिए।
क्लियर? तो अगर हम उसके अंतिम बिंदु की बात करें तो ये हो गया उसका अंतिम बिंदु। मैप कहाँ बनाना होता, फिर हमें अंतिम बिंदु पर बनाना होता। और अंतिम बिंदु से जब हम प्रारंभिक बिंदु की ओर बढ़ रहे होते तो मैप में आप देख सकते हैं ये डायरेक्शन कौन सी है, नॉर्थ ईस्ट, यानी कि उस केस में आपका उत्तर क्या हो जाता है, उत्तर पूर्व, यानी कि नॉर्थ ईस्ट। क्लियर? तो इस तरीके से हमें बेसिक कॉन्सेप्ट्स का यूज करते हुए चलना है। तो मैंने कहा शुरू के दो तीन से, दो से तीन प्रश्नों में हम लोग क्या करेंगे, बेसिक कॉन्सेप्ट्स के साथ आगे मूव ऑन करेंगे। बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। आसाम पुलिस कांस्टेबल 2020। चलिए प्रश्न की अगर मैं बात करूं तो बोला जा रहा है Ramesh walks 10 kilometre in front, यानी कि वो क्या कर रहा है, सामने की ओर। रमेश 10 किलोमीटर सामने की ओर या फिर आगे की ओर चलता है। अब आगे की अगर हम बात करें तो किसी को ऐसे आगे लग सकता है, किसी को ऐसे आगे लग सकता है, किसी को ऐसे आगे लग सकता है और किसी को ऐसे आगे लग सकता है। तो मैंने कहा टेंशन नहीं लेना, आपको जैसे आगे लगता है आप वैसे बना सकते हैं, आपका आंसर हर कंडीशन में सेम आने वाला है, आपको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। तो मैंने कहा आगे की ओर, तो मैं अगर इस प्रकार से इसको कंसीडर करके चलूं, चलिए एक और स्ट्रक्चर मैं यहाँ पे मल्टीपल स्ट्रक्चर ड्रॉ कर देता हूँ। अगर आप ऐसे बनाते हैं तो क्या आंसर में फर्क आएगा, तो कोई फर्क देखने को नहीं मिलेगा। तो Ramesh walks 10 kilometre in front and 10 kilometre to the right, और इसके बाद वो क्या करता है, दाहिनी ओर मुड़ करके 10 किलोमीटर की दूरी तय करता है। तो यहां से अगर हम दाहिनी ओर मुड़ेंगे तो ये हो जाएगा आपका 10 किलोमीटर। क्लियर? चलिए आगे की अगर हम बात करें, then every time turning left he walks 5 kilometre, 15 kilometre and 15 kilometre respectively, यानी कि हर बार वह क्या करता है, लेफ्ट मुड़ता है और क्रमशः 5 किलोमीटर, 15 किलोमीटर और 15 किलोमीटर की दूरी तय करता है। पूछा है how far is he from the starting point, तो पहले हम क्या कर लेते हैं, स्ट्रक्चर बना लेते हैं, फिर देखेंगे कि वह अपने प्रारंभिक बिंदु से कितनी दूरी पर है। तो इस वाले के अकॉर्डिंग अगर हम चले यहाँ पे तो क्या करता है वो हर बार बाएं मुड़ता है और क्रमशः 5 किलोमीटर, फिर 15, तो ये 10 है तो यहाँ तक आ जाएंगे तो हम कितना हो जाएगा, 10 हो जाएगा, और इसके आगे 5 और चलेंगे तो कितना हो जाएगा, 15 हो जाएगा, यानी कि ये 5 और 10 इस प्रकार से हम लिख सकते हैं। और ये आपका 5 है और यहाँ से हम फिर से लेफ्ट मुड़ करके 15 चलेंगे तो यहाँ से यहाँ तक आ गए तो 5 हो गया, और ये दूरी 10 थी तो यानी कि इसके पैरेलल हम आ जाएंगे तो ये हो जाएगा कितना हमारा 15, यानी कि 10 प्लस 5 इसको लिख सकते हैं। अब बताओ इस बिंदु से इस बिंदु की दूरी अगर 5 है तो इस बिंदु से इस बिंदु की दूरी कितनी होगी, तो इस बिंदु की दूरी भी कितनी हो जाएगी, 5 किलोमीटर हो जाएगी। यानी कि अगर हम बात करें प्रारंभिक बिंदु के सापेक्ष उसके अंतिम बिंदु की दूरी की, तो आंसर कितना मिल गया हमें, 5 किलोमीटर। क्लियर? आंसर कितना मिल गया हमें, 5 किलोमीटर। यानी कि यहाँ पे चर्चा की जा रही है डिस्टेंस की, इसलिए आपका आंसर वेरी नहीं करेगा, आप स्ट्रक्चर किसी भी प्रकार से बना सकते हैं। यदि यहाँ पे दिशा की बात करी जाती तो आपका जो आंसर हो जाता है वो हो जाता है कैन not be determined, क्योंकि फ्रंट हम किधर कंसीडर करके चल रहे हैं हमें पता नहीं है। क्लियर? अगर हम इस स्ट्रक्चर की बात करें, यदि आपने स्ट्रक्चर को इस तरीके से बना लिया होता तो हमारा आंसर क्या होता, तो भी हमारा आंसर सेम आएगा। कैसे सेम आएगा, तो 10 किलोमीटर ये हो गया, 10 किलोमीटर ये हो गया। अब यहां से हमें लेफ्ट मुड़ना है, कितना चलना है, 5 किलोमीटर। फिर से हमें लेफ्ट मुड़ना है, कितना चलना है, 15।
तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी हो गई दस, इसके बाद और चलेंगे कितना? पाँच। और फिर से यहाँ से चलना हमें पंद्रह तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी अगर पाँच है तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी भी कितनी हो जाएगी? पाँच। और यहाँ से यहाँ तक की दूरी अगर दस है तो यहाँ पे हम इसके पैरेलल एक लाइन खींचेंगे, जो कि कितना हो गया? दस। तो इस प्रकार अगर हम इस बिंदु की बात करें, यहाँ से यहाँ तक की अगर हम दूरी की बात करें तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी अगर पाँच है तो ये दूरी भी कितनी हो जाएगी? पाँच हो जाएगी। यानी कि उत्तर की यदि मैं बात करूँ तो ये हो गया आपका स्टार्टिंग पॉइंट और ये हो गया आपका एंडिंग पॉइंट। इन दोनों की दूरी की अगर मैं बात करूं तो कितना आ जाएगा? पांच किलोमीटर। यानी कि आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। तो आप देख सकते हैं कि स्ट्रक्चर पे आपको थोड़ी सी प्रैक्टिस करने की आवश्यकता है। प्रश्नों का थोड़ा सा अभ्यास आप करेंगे तो आप बेहतर तरीके से आसानी से स्ट्रक्चर को भी ड्रॉ कर पाएंगे और साथ ही साथ पूछे गए प्रश्न का आंसर भी निकाल पाएंगे। बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले यदि मैं यहाँ पे प्रश्न की बात करूं तो बोला जा रहा है Ravish walks 15 kilometre towards east, यानी कि रवीश क्या करता है? पूर्व दिशा में 15 किलोमीटर की दूरी तय करता है। तो ये हो गया स्टार्टिंग पॉइंट और ईस्ट की ओर हमने क्या करी, 15 किलोमीटर का स्ट्रक्चर बना लिया। Then he turn to his left and walk for 20 metre, फिर वह अपनी बाईं ओर मुड़ता है और कितना चलता है? 20 मीटर। पहले वाला भी मीटर था, सॉरी किलोमीटर नहीं था। आगे की अगर हम बात करें तो यहाँ पे बोला है then he took a right turn and walked for 17 metre, फिर वह क्या करता है? दाईं ओर मुड़ता है और 17 मीटर चलता है। तो यहाँ से जब हम दाएं मुड़ेंगे तो मैंने कहा जो हमारा दायां होगा वही क्या होगा, इसका भी दायां होगा। जैसा कि आप सीधा सीधा स्ट्रक्चर देख पा रहे हैं, तो ये हो गया आपका दूरी कितनी, 17 मीटर। आगे की यदि मैं बात करूं तो बोला जा रहा finally he took a left turn and covered a distance of 20 metre, फिर से वह क्या करता है, अपने बाईं ओर मुड़ता है और कितना चलता है, 20 मीटर की दूरी तय करता है। अब यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो पूछा जा रहा है in which direction is Ravish facing now. तो जब कभी भी आपसे पर्सन के फेसिंग के बारे में पूछा जाए कि व्यक्ति का मुख किस दिशा में है, तो ध्यान दीजिए व्यक्ति का जो अंतिम मूवमेंट होगा, जो व्यक्ति का फाइनल अगर हम बात करें दिशा होगी जिस ओर वह जा रहा होगा, उसका मुख भी उसी दिशा में होगा। क्यों? क्योंकि हम यह मान के चलते हैं कि व्यक्ति क्या कर रहा है, सीधे पांव चल के जा रहा है, उल्टे पांव चल के नहीं जा रहा है। यानी कि अगर वह उत्तर की ओर जा रहा है तो ऑब्वियस सी बात उसका मुख भी कहाँ होगा, उत्तर की होगा। क्योंकि इसके बाद अगर हम बात करें तो कोई एडिशनल हमें इंफॉर्मेशन नहीं दी गई है कि वो राइट मुड़ता है लेफ्ट मुड़ता है, ऐसी हमें कोई जानकारी नहीं दी गई है। यानी कि जब कभी भी आपसे पर्सन के फेसिंग पर बेस्ड क्वेश्चन पूछेगा तो जो व्यक्ति का फाइनल मूवमेंट होगा वही क्या होगा, पर्सन के फेसिंग का भी डायरेक्शन होगा, जब तक कि आपको कोई एडिशनल इंफॉर्मेशन ना दी जाए। क्लियर? तो आंसर की अगर हम बात करें तो काफी इजी सा क्वेश्चन था, आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। बढ़ते हैं आगे। अगले यदि मैं यहाँ पे प्रश्न की बात करूं तो बोला है in an open ground Rakesh walks 20 metre towards north, यानी कि राकेश क्या करता है, उत्तर दिशा की ओर 20 मीटर चलता है। क्लियर? आगे की अगर मैं बात करूं यहाँ पे takes a left turn And walks 40 metre, यहाँ से बाईं ओर मुड़ता है और कितना चलता है, 40 मीटर चलता है। तो ये बाएं मुड़ गया और ये हो गया कितना, 40 मीटर। इसके बाद अगर मैं बात करूं तो again takes a left turn and walks 50 metre, फिर से वह क्या करता है, बाईं ओर मुड़ता है और कितना चलता है, 50। इट मीन्स यहाँ से जब हम बाएं मुड़ेंगे तो ये दूरी कितनी हो जाएगी, 20, और इसके बाद एडिशनल हम चलेंगे कितना, 30, तो ये हो गया आपका 50 मीटर। पूछा है how far is he from the starting point, वह अपने प्रारंभिक बिंदु के सापेक्ष किस दिशा में है। तो ये हो गया उसका प्रारंभिक बिंदु, इसको इसके पैरेलल बना लेते हैं। चलिए, तो ये हो गया इसका प्रारंभिक बिंदु। अब प्रारंभिक बिंदु के सापेक्ष उसके अंतिम बिंदु की क्या पूछा है आपसे, दूरी पूछा है। तो ध्यान दीजिए यहाँ पे वैल्यू कितनी है, अगर ये 40 है तो ये भी कितना आ जाएगा, 40 आ जाएगा। अब यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट बात हम लोग सीखने वाले हैं जो कि क्या है, triplet value. Triplet value, triplet value क्या होती है। यहाँ पे अगर हम बात करें पाइथागोरस थ्योरम की, तो हमें पता है अगर इसको हम बेस मान लेते हैं और इसको हम क्या मान लेते हैं, परपेंडिकुलर मान लेते हैं, तो हाइपोटेनियस की अगर हम बात करें तो क्या होता है, बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर इक्वल्स टू हाइपोटेनियस का स्क्वायर, यानी कि लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर बराबर किसके होता है, कर्ण के स्क्वायर के बराबर होता है। ये बातें आपने पढ़ी होंगी। अब यहाँ पे जो ट्रिपलेट वैल्यू है, ट्रिपलेट वैल्यू अगर आपको पता होती तो आप यहाँ पे ओरली आंसर मार्क कर सकते थे, अदरवाइज आपको क्या करना पड़ेगा, आपको करना पड़ेगा 30 का स्क्वायर प्लस 40 का स्क्वायर बराबर किसके हो जाएगा, कर्ण के स्क्वायर के बराबर हो जाएगा। यानी कि कर्ण की वैल्यू की अगर हम बात करें, इन दोनों को जोड़ करके अंडर रूट में रखोगे तो यहाँ पे आपको वैल्यू देखने को मिल जाएगी। वैल्यू की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आ जाएगा आपका 900 प्लस 1600 यानी कि 2500, और 2500 को जब रूट से बाहर निकालोगे तो यहाँ पे वैल्यू बन जाएगी आपकी 50। लेकिन ये ट्रिपलेट वैल्यू होती क्या है, इसके बारे में हम चर्चा कर लेते हैं। तो ट्रिपलेट वैल्यू की अगर मैं बात करूं तो जैसे हमने कहा 3 का स्क्वायर प्लस 4 का स्क्वायर बराबर किसके होगा, 5 के स्क्वायर के बराबर होगा। अब जब हम इसके मल्टीपल की बात करेंगे, यानी कि जब हमने कहा 6 का स्क्वायर प्लस 8 का स्क्वायर, तो वो किसके बराबर हो जाएगा, वो 10 के स्क्वायर के बराबर हो जाएगा। इसी प्रकार मैंने कहा 9 का स्क्वायर प्लस 12 का स्क्वायर, वो किसके बराबर हो जाएगा, 15 के स्क्वायर के बराबर हो जाएगा। तो ये ट्रिपलेट वैल्यूज बनती कैसे हैं, कैसे हम ट्रिपलेट वैल्यूज को याद रख सकते हैं, कौन कौन सी इंपॉर्टेंट ट्रिपलेट वैल्यूज है जिन पर बेस्ड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो इसके बारे में हम थोड़ा सा यहाँ पे डिस्कशन कर लेते हैं। तो ट्रिपलेट वैल्यूज की अगर मैं बात करूं तो जब हमें किसी ऑड नंबर का क्या निकालना होता है, ट्रिपलेट वैल्यू निकालना होता है। फॉर एग्जांपल हमने कहा 5 के साथ हमें एक पेयर निकालना है जो कि क्या हो, ट्रिपलेट वैल्यू हो। तो ऑड नंबर के केस में हमें क्या कर लेना होता है, ऑड नंबर के केस में हमें इस नंबर का स्क्वायर कर लेना होता है। 5 का स्क्वायर अगर हम करेंगे तो कितना हो जाएगा, 25, अब 25 को हमें दो भागों में तोड़ देना होता है। 25 को अगर हम दो भागों में तोड़ें और उसका डिफरेंस क्या हो, एक हो, ऐसे दो भागों में तोड़ें जिसका डिफरेंस एक आए, तो आप देखेंगे कि एक बन जाएगा 12 और एक बन जाएगा 13। इट मीन्स यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो 5 का स्क्वायर प्लस 12 का स्क्वायर बराबर किसके हो जाएगा, 13 के स्क्वायर के बराबर हो जाएगा। अब इसके मल्टीपल में आप जाते जाओगे तो आपको मल्टीपल में वैल्यू मिलती जाएगी। इसी प्रकार जैसे मैंने अभी 3 का बताया था तो 3 का भी आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। मैंने कहा 3 का कर देना है स्क्वायर जो कि होता है 9, 9 को दो ऐसे भागों में बांटना है जिनका डिफरेंस हो जाए 1, तो यहाँ पे 1 मिलेगा आपको 4, 1 मिलेगा 5। तो आपने देखा था कि 3 का स्क्वायर प्लस 4 का स्क्वायर बराबर किसके था, 5 के स्क्वायर के बराबर था। क्लियर? तो ये हो गई बात किसके, ये हो गई बात आपके ऑड नंबर के लिए। इवन नंबर के लिए अगर मैं बात करूं, इवन नंबर के लिए मैंने कहा मान लेते हैं हम ले लेते हैं 8। तो इवन नंबर के केस में आपको क्या करना होता है, इसका आधा कर देना होता है। तो 8 का आधा हम करेंगे तो मिल जाएगा हमें 4। 4 का हमें क्या कर देना होता है, स्क्वायर कर देना होता है, यानी कि आधा करके उस नंबर का स्क्वायर कर दीजिए। स्क्वायर करेंगे तो वैल्यू मिल जाएगी हमें कितना, 16। अब 16 से एक कम ले लीजिए 15, और 16 से एक ज्यादा ले लीजिए 17, यानी कि अगर हम बात करें 8 का स्क्वायर प्लस 15 का स्क्वायर बराबर किसके हो जाएगा, 17 का स्क्वायर हो जाएगा। इसी प्रकार अगर आप इसको देखेंगे मल्टीपल में तो 16 का स्क्वायर प्लस 30 का स्क्वायर बराबर किसके हो जाएगा, 34 के स्क्वायर के बराबर हो जाएगा। तो ये ट्रिपलेट वैल्यूज हो गई। कुछ हमें बेसिक सी ट्रिपलेट वैल्यूज याद रखनी होती है, जैसे कि हम बात करें 3 4 5, जैसे कि हम बात करें यहाँ पे आपका 5 12 13, ठीक है। तो ये कुछ बेसिक सी ट्रिपलेट वैल्यूज हैं जिनके मल्टीपल में या इन्हीं ट्रिपलेट वैल्यूज पर बेस्ड आपको क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं जब हम बात करते हैं डिस्टेंस की, ठीक है। चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो यूपी जेल पुलिस 2021 काफी लेटेस्ट आपको यहाँ पे क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। बात करें अगर हम प्रश्न की तो an old man walks towards east and then turns to south, यानी कि एक आदमी क्या करता है, ईस्ट की ओर चलता है और फिर वो क्या करता है, अपने दाईं ओर मुड़ता है, टर्न्स टू साउथ, यानी कि ईस्ट से जा रहा था तो ऑब्वियस सी बात है साउथ की ओर मुड़ने के लिए उसको दाएं ही मुड़ना पड़ेगा, ठीक है। यानी कि यहाँ पे डिस्टेंस के बारे में कहीं भी चर्चा नहीं की जा रही, केवल और केवल व्यक्ति के रोटेशन के बारे में हम यहाँ पे चर्चा करेंगे। तो हमें क्या करना है, केवल और केवल एक मैप इस प्रकार से ड्रॉ कर लेना है। क्यों? क्योंकि हमें डिस्टेंस के बारे में बोला ही नहीं जा रहा। और फाइनली अगर हम बात करें तो यहाँ पे पूछा in which direction is he walking now, यानी कि वह किस दिशा की ओर चल रहा है। तो हम क्या करेंगे, केवल और केवल यहाँ पे पहले सीखेंगे मैप के सहायता से हम कैसे बना सकते हैं, उसके बाद हम स्ट्रक्चर की भी चर्चा कर लेंगे। तो मैंने कहा मैप की सहायता से कैसे बनाएंगे, तो हमने कहा पहले ईस्ट में था, ईस्ट के बाद आ गया कहाँ, साउथ में। साउथ के बाद अगर हम बात करें he turns to his right, यानी कि यहां से राइट मुड़ोगे तो राइट का मतलब क्या होता है ये भी समझ लो। जब हम बात करते हैं राइट की, R I G S T right, या फिर हिंदी की अगर हम बात करें तो दाएं।
या इसी प्रकार जब हम बात करते हैं कि इसकी लेफ्ट की हिंदी की अगर हम बात करें तो बाएं, ठीक है। तो जब कभी भी किसी पर्सन के लिए राइट टर्न का यूज किया जाता है, इट मींस मान लेते हैं हमने कहा व्यक्ति जा रहा था टूवर्ड्स ईस्ट, जब हमने कहा वो अपने दाईं ओर मुड़ता है, इट मींस अगला मूवमेंट आपका हो जाता है किधर, टूवर्ड्स साउथ। तो आप देखेंगे कि यहाँ पे राइट का मतलब क्या हो गया, 90 डिग्री क्लॉकवाइज, 90 डिग्री क्लॉकवाइज। जब कभी भी राइट का यूज करेगा तो इसका मतलब हो जाएगा 90 डिग्री हमें क्या करना है, क्लॉकवाइज मूव करके उस, उस दिशा की ओर हमें आगे बढ़ना है। और जब लेफ्ट की बात करेगा, मान लेते हैं यही हमने कहा कि व्यक्ति कहाँ जा रहा था, टूवर्ड्स ईस्ट जा रहा था, और बोला गया व्यक्ति क्या करता है, एक लेफ्ट टर्न लेता है, तो अगला जो मूवमेंट हो जाएगा वो आपका हो जाएगा टूवर्ड्स नॉर्थ, यानी कि ईस्ट से राइट मुड़े तो टूवर्ड्स नॉर्थ गए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने आपको बताया था ईच डिवीजन की वैल्यू कितनी थी, 45 डिग्री, यानी कि लेफ्ट का मतलब क्या हो गया, लेफ्ट का मतलब हो गया आपका 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज, यानी कि वामावर्त दिशा में, ठीक है। तो जब कभी भी लेफ्ट टर्न की बात करेगा आप क्या करेंगे, 90 डिग्री वामावर्त दिशा की ओर घूमेंगे, और जब कभी भी राइट की बात करेगा 90 डिग्री दक्षिणावर्त दिशा की ओर घूमेंगे। क्लियर। चलिए बात कर लेते हैं आगे। तो यानी कि ये कहाँ आ गया आपका, ईस्ट से आ गया साउथ, साउथ के बाद ही turns to his right and start walking, ठीक है। फिर से राइट मुड़ा तो राइट का मतलब मैंने कहा 90 डिग्री क्लॉकवाइज। तो यानी कि अगर हम बात करें in which direction is he walking now, वह किस दिशा की ओर चल रहा है, तो आप क्लियरली देख सकते हैं यह दिशा कौन सी है, यह दिशा आपकी वेस्ट यानी कि पश्चिम। आंसर की अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। ये तो हो गया डायरेक्ट अप्रोच कि आप मैप की सहायता से कैसे बना सकते हैं। अगर आप स्ट्रक्चर बनाते हैं, जैसा कि यहाँ पे डिस्टेंस मेंशन नहीं किया गया है, तो किस प्रकार से बनता, तो मैंने कहा an old man walking towards east, यानी कि एक वृद्ध व्यक्ति ईस्ट की ओर जा रहा था। Then he turns to south हुआ, साउथ दिशा की ओर मुड़ा, ठीक है। उसके बाद आपसे बोला जा रहा है he then turns to his right, फिर से वह राइट मुड़ा, यानी कि अंतिम जो उसका मूवमेंट है वो किधर जा रहा है, वो टूवर्ड्स वेस्ट की ओर जा रहा है। क्लियर। तो स्ट्रक्चर से भी आप बना सकते हैं, मैप से भी आप बना सकते हैं। बात करेंगे अगले प्रश्न की। मान्यक ट्रेवल्स 20 किलोमीटर वेस्टवर्ड। चलो हिंदी में भी पढ़ देते भाई, किसी को शिकायत ना हो कि सर केवल इंग्लिश में ही पढ़ के प्रश्न को बना रहे हैं, ठीक है। मानक की अगर हम बात करें तो क्या बोल रहा है, पश्चिम दिशा की ओर वह यात्रा करता है। मान्यक 20 किलोमीटर पश्चिम की ओर यात्रा करता है, तो हम पश्चिम की ओर इस प्रकार से स्ट्रक्चर बना लेंगे। डिस्टेंस की बात करें तो कितना हो गया, 20 किलोमीटर। आगे की अगर मैं बात करूं और फिर बाएं मुड़ता है और 12 किलोमीटर चलता है। बाएं का मतलब मैंने बताया एंटी क्लॉकवाइज, यानी कि बाएं मुड़ा और कितना चल गया, 12 किलोमीटर चल गया। आगे की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे बोला है वह फिर से बाएं मुड़ता है और 55 किलोमीटर की यात्रा करता है, तो फिर से बाएं मुड़ेंगे तो इतना हो जाएगा 20, और 20 के बाद एडिशनल अगर हम बात करें तो कितना चलेगा, 35। क्लियर।
चलिए इसके बाद की अगर मैं बात करूं तो बोला जा रहा है मान्यक अब प्रारंभिक बिंदु से कितनी दूर है, तो हमें क्या निकालना है, डिस्टेंस निकालना है। तो यहाँ पे हमें ट्रिपलेट वैल्यू पे, वैल्यू पे भी ध्यान दे लेना है, ठीक है। तो क्या ट्रिपलेट वैल्यू से बन रहा है या फिर नहीं बन रहा। तो ये डिस्टेंस हो गया कितना, बारह, ये डिस्टेंस कितना हो गया बारह। और इस डिस्टेंस की अगर मैं बात करूं ये हमें निकालना है और ये डिस्टेंस कितना है पैंतीस, ठीक है। अब यहाँ पे जो भी वैल्यूज आपको देखने को मिल रही है वो किसमें देखने को मिल रही है, होल वैल्यूज देखने को मिल रही है। तो अगर हम बात करें बारह की, तो क्या बारह और इसकी अगर हम बात करें तो ये फाइव का मल्टीपल है, बारह को हम बोल सकते हैं चार का मल्टीपल है। तो अगर हम बात करें चार के मल्टीपल की, तो चार के मल्टीपल के साथ में किसकी हमने ट्रिपलेट वैल्यू बनाई थी या पाँच के मल्टीपल में हमने किसके साथ ट्रिपलेट वैल्यू बनाई थी, इसकी हम यहाँ पे चर्चा करेंगे। तो पैंतीस के स्क्वायर की अगर हम बात करें तो पैंतीस का स्क्वायर कितना हो जाता है, यहाँ पे हो जाता है बारह पच्चीस, बारह सौ पच्चीस। और बारह सौ पच्चीस के बाद अगर हम बारह के स्क्वायर की बात करें तो कितना हो जाता है एक सौ चौवालीस। यानी कि यहाँ पे यूनिट डिजिट क्या मिल रही है हमें, नौ मिल रही है। और यूनिट डिजिट हमें नौ किसके स्क्वायर में मिलती है, तो सात के स्क्वायर में भी मिलती है और तीन के स्क्वायर में भी हमें मिलती है। क्लियर, सात के स्क्वायर में भी मिलती है और तीन के स्क्वायर में भी मिलती है। लेकिन यहाँ पे ध्यान दीजिए तेईस का स्क्वायर हो नहीं सकता, क्यों? क्योंकि तेईस का स्क्वायर कितना होता है, पाँच सौ उनतीस होता है। सत्ताईस के स्क्वायर की अगर हम बात करें तो सत्ताईस का स्क्वायर भी हो नहीं सकता, यानी कि सीधे सीधे जो आपका आंसर बनेगा वो क्या बनेगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी, यानी कि थर्टी सेवन। और इसीलिए मैंने आपको प्रीवियस सेशन में स्क्वायर्स चालीस से साठ तक के स्क्वायर्स कैसे हम रट सकते हैं इसके बारे में भी हमने चर्चा करी थी, जब हम लोग ने कोडिंग डिकोडिंग पर बेस्ड क्वेश्चन की चर्चा करी थी, जहां पर आपसे क्या पूछा गया था, न्यूमेरिकल कोडिंग में sum of the place value करने के बाद जो आपको नंबर मिला उस नंबर का स्क्वायर करके पूछ लिया गया था, ठीक है। तो ट्रिपलेट वैल्यू हो या फिर स्क्वायर हो या फिर ये छोटे छोटे से जो तरीके हैं जिनको आपको इंप्लीमेंट करना होता है एग्जाम में अपना समय बचाने के लिए, इन तरीकों पे भी आप क्या करेंगे, फोकस्ड रहेंगे, इन तरीकों पे ही आपको ध्यान देते हुए चलना है, ठीक है। बात करेंगे अगले प्रश्न की, यानी कि यहां से आपने क्या सीखा प्रीवियस क्वेश्चन से, बारह का स्क्वायर प्लस बारह का स्क्वायर प्लस पैंतीस का स्क्वायर बराबर किसके होता है, सैंतीस के स्क्वायर के बराबर होता है, ठीक है। तो ये भी यहाँ पे आपको ट्रिपलेट वैल्यू देखने को मिल रहा है, ये ब्रेक होके नहीं बनेगा, क्यों? क्योंकि सैंतीस आपका क्या है, थर्टी सेवन आपका क्या है, एक प्राइम नंबर है, ठीक है। चलिए आगे की अगर मैं बात करूं, तेलंगाना पुलिस एसआई 2018 में पूछा गया प्रश्न है। प्रश्न की अगर मैं बात करूं तो बोला जा रहा है एक व्यक्ति बिंदु ए से दक्षिण की ओर 100 मीटर चलना शुरू करता है। ये अगर हम मान लेते हैं बिंदु ए, यहाँ से अगर हम दक्षिण दिशा की मान लें दक्षिण दिशा की ओर, तो ये हो गया आपका 100 मीटर, ठीक है। आगे की अगर मैं बात करूं और 40 मीटर पूर्व की ओर चलने के लिए बाएं मुड़ता है। अब यहाँ से बाएं मुड़ेंगे तो हम कहाँ जाएंगे, टूवर्ड्स ईस्ट, और ये डिस्टेंस कितना हो गया 40 मीटर। आगे की अगर मैं बात करूं फिर वह उत्तर की ओर 60 मीटर चलने के लिए फिर से बाएं मुड़ता है, तो ये अगर 100 है तो हमें चलना है 60, यानी कि ये वाला डिस्टेंस क्या होगा, इससे छोटा होगा, ये हो गया आपका 60। क्लियर।
आगे की अगर मैं बात करूं तो बोला गया है और बिंदु बी पर पहुंचने के लिए पश्चिम की ओर 70 मीटर चलने के लिए बाएं मुड़ता है। यहां से अगर हम बात करें 60 मीटर चलने के बाद क्या करता है, बिंदु बी पर पहुंचने के लिए पश्चिम की ओर 70 मीटर चलने के लिए बाएं मुड़ता है, यानी कि ये डिस्टेंस था 40, तो 40 तो यहां तक हो जाएगा और इसके बाद एडिशनल हम चलेंगे 30। चलिए यहां से हम चलेंगे एडिशनल कितना 30, ये डिस्टेंस हो गया आपका 30। क्लियर। ये 100 था, ये 60 है, यानी कि ये डिस्टेंस हो जाएगा आपका 40, ये डिस्टेंस हो जाएगा आपका 60 और ये डिस्टेंस हो गया आपका 30। आगे की अगर मैं बात करूं तो बोला है फिर बिंदु ए की ए और बी के बीच कितनी दूरी है, ये हो गया आपका बिंदु बी। अब मुझे नहीं लगता कि आपको कोई कठिनाई होगी, अब तक आपका आंसर आ जाना चाहिए। कैसे आ जाना चाहिए, देखो ये है 40, ये है 30, बेस है 30, हाइट है 40। तो बताओ यहाँ पे अगर हम बात करें कर्ण की तो कर्ण की वैल्यू कितनी हो जाएगी 50। और मैंने कहा एग्जाम में जो ज्यादातर आपके प्रश्न बनते हैं वो बेसिकली ट्रिपलेट वैल्यूज पर बेस्ड होते हैं और अभी अभी इसके बारे में हमने चर्चा करी। यानी कि अगर हम बात करें ये हो गया आपका 100, ये हो गया आपका कितना 40, यहां से हम गए कितना 60 और यहां से हम आए कितना 70। तो 70 के लिए 40 यहां तक आ गए, 30 ये हो जाएगा एडिशनल, यानी कि ये दूरी हो गई 30 और ये टोटल 100 था, यहां तक हमने 60 कवर किया तो ये बच जाएगा 40। हमें क्या निकालना था, कर्ण निकालना था, तो कर्ण की वैल्यू कितनी हो जाएगी यहाँ पे 50 मीटर। ठीक है, आगे की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे बोल रहा है गौर वॉक्स, यानी कि यूपी एसआई पुलिस 2021 की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है। Gaur walks 15 kilometre in east direction, यानी कि पूर्व की ओर कितना चलता है, 15 किलोमीटर चलता है। आगे की अगर हम बात करें बोला he turns right then right again, ठीक है, दो बार राइट मुड़ता है and finally a left turn, which direction is he facing now. तो करना कुछ नहीं था, इसको आप मैप पे भी बना सकते थे और डायरेक्शन की हेल्प से भी बना सकते थे। यानी कि ईस्ट में था, ईस्ट के बाद अगर हम बात करें एक राइट हो गया, यहाँ से फिर से दो राइट हो गया और दो राइट के बाद में क्या बोला and finally a left turn, यानी कि फिर से एक लेफ्ट हो गया और दिशा की हम बात करें तो क्या आ जाएगा, साउथ आ जाएगा, यानी कि दक्षिण आ जाएगा। उसी प्रकार यहाँ पे अगर हम बात करें यहाँ से राइट मुड़ा, फिर से राइट मुड़ा और फिर से लेफ्ट मुड़ा, डिस्टेंस की चर्चा की ही नहीं जा रही, यानी कि फाइनल मूवमेंट जो है वो किधर हो जाएगा, टूवर्ड साउथ हो जाएगा, या फाइनल फेसिंग अगर पूछे आपसे तो वो भी क्या हो जाएगा, साउथ हो जाएगा। जैसे कि मैंने कहा जिस दिशा की ओर व्यक्ति का फाइनल मूवमेंट होगा उसी दिशा की ओर व्यक्ति का फेस भी देखने को मिलेगा। क्लियर। चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं यहाँ पे प्रश्न की बात करूं तो बोला जा रहा है child walk one metre to the east on its knees, यानी कि घुटनों के बल क्या करता है, पूर्व दिशा की ओर एक मीटर चलता है। तो ये हो गया आपका एक मीटर। आगे की हम अगर बात करें तो अब वह अपनी दाईं ओर मुड़ता है और दो मीटर चलता है, तो अपने दाईं ओर मुड़ा और कितना चला, दो मीटर चला।
आगे की अगर हम बात करें, इसके बाद वह प्रतीप मोड़ यानी कि यू टर्न लेकर चार मीटर चल जाता है, यानी कि यहाँ से यू टर्न लेंगे तो ऑब्वियस सी बात है डायरेक्शन यही होगी, पॉइंट भी हम यहाँ पे सेम रखेंगे। और यहाँ से जब हम चार मीटर चलेंगे तो ऑब्वियस सी बात है दो तो यही हो जाएगा, और इसके बाद हम बात करें तो दो एडिशनल यहाँ पे दो मीटर आप ऊपर की ओर मूव ऑन करेंगे, ठीक है। अंत में वह अपने दाईं ओर मुड़ता है और एक मीटर चलता है, फिर से वह अपने दाईं ओर मुड़ता है और कितना चलता है, एक मीटर चलता है। क्लियर। आगे की अगर हम बात करें, बच्चा अब किस दिशा के सम्मुख है या किस दिशा की ओर उन्मुख है, ठीक है। तो आंसर आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हैं कि फाइनल उसका मूवमेंट टुवर्ड्स ईस्ट है, तो जो उसका फेस है वो भी क्या हो जाएगा, ईस्ट हो जाएगा। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्कूल जाते समय रोहित अपने घर से सीधे दो किलोमीटर जाता है। अब फिर से सीधे, तो सीधे का मतलब कोई भी डायरेक्शन आप यहाँ पे ले सकते हैं, आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है क्योंकि यहाँ पे डायरेक्शन मेंशन नहीं किया है, ठीक है। कोई भी आप डायरेक्शन ले सकते हैं। स्कूल जाते समय रोहित अपने घर से सीधे दो किलोमीटर जाता है, तो मान लेते उसका घर ये है, हमने कहा पूर्व दिशा की ओर उसका स्कूल है, मान लेते हैं, ठीक है। दो किलोमीटर ये हो गया, हमें इनिशियल डायरेक्शन की टेंशन नहीं लेनी है, ठीक है। अपने घर से दो किलोमीटर, ठीक है। आगे की अगर हम बात करें, फिर बाएं मुड़ता है और चार किलोमीटर जाता है, तो मुड़ गया लेफ्ट और डिस्टेंस हो गया चार किलोमीटर। यहां से वह दाएं मुड़ता है और दो किलोमीटर की दूरी तय करने के बाद वह फिर से दाएं मुड़ता है और अंत में स्कूल पहुंचने के लिए दो किलोमीटर की यात्रा करता है। तो यहां से स्कूल पहुंचने के लिए दो किलोमीटर की यात्रा करेगा, यानी कि ये हो जाएगा उसका स्कूल। क्लियर। इसके बाद अगर मैं बात करूं, यदि वह अंत में पश्चिम की ओर यात्रा कर रहा था, ध्यान दीजिएगा, बोल रहा है यदि वह अंत में पश्चिम की ओर यात्रा कर रहा था तो उसके प्रारंभिक जो यात्रा है उसने किस दिशा की ओर प्रारंभ करी, ठीक है। पश्चिम की ओर यात्रा कर रहा था तो उसका घर स्कूल से किस दिशा में है, ठीक है। अगर वह क्या कर रहा है, पश्चिम दिशा की ओर यात्रा कर रहा है तो उसका घर स्कूल से किस दिशा में है, यानी कि ये हो गया स्कूल, ये हो गया घर। अब हमें बताना है स्कूल से उसका घर किस दिशा में है, यदि यह दिशा क्या है, साउथ ना होकर के क्या है, पश्चिम है। फिर से समझिए बात को, ये हो गया आपका स्ट्रक्चर, ठीक है, ये है उसका स्कूल, ये है उसका घर, और ये जो हमारा फाइनल मोमेंट है वो क्या आ रहा है, साउथ आ रहा है, यानी कि ये दिशा होती है अगर साउथ, तो यहाँ से अगर हमें बताना होता है उसका घर किस दिशा में है तो हम यहाँ पे मैप ड्रॉ करते हैं और मैप के अकॉर्डिंग हम आते हैं तो आंसर आप देख सकते हैं यहाँ से क्लियरली क्या हो जाता, आंसर हो जाता साउथ वेस्ट। लेकिन चूंकि बात कर रहा है कि उसका जो फाइनल मूवमेंट है यदि क्या है पश्चिम दिशा की ओर है, तो फाइनल मूवमेंट यदि क्या है पश्चिम दिशा की ओर है और हमारा क्या आ रहा है यहाँ पे, साउथ आ रहा है। तो समझिए जब हम बात करेंगे एंगल पर बेस्ड क्वेश्चन की तो वहां से इस कॉन्सेप्ट को हम लोग सीखेंगे, इस कॉन्सेप्ट को हम लोग फॉलो करेंगे। यानी कि अगर हम क्या कर दें, साउथ को पश्चिम बना दें, साउथ को अगर हम क्या बना दें, वेस्ट बना दें, तो हमें क्या करना होगा, हमें करना होगा 90 डिग्री रोटेट। यानी कि इस पूरे के पूरे स्ट्रक्चर को अब हम 90 डिग्री क्या करेंगे, इस स्ट्रक्चर को अगर रोटेट करेंगे तो बताओ ये वाला केवल रोटेट होगा कि पूरा का पूरा स्ट्रक्चर रोटेट होगा। तो आप कहेंगे कि सर पूरा का पूरा स्ट्रक्चर ही क्या करना पड़ेगा, हमें रोटेट करना पड़ेगा। यानी कि हर एक डायरेक्शन में हमें क्या देखने को मिलेगा, 90 डिग्री क्लॉकवाइज का रोटेशन देखने को मिलेगा। यानी कि जब हम साउथ को वेस्ट बना रहे हैं तो 90 डिग्री अगर हम रोटेट कर रहे हैं, इट मींस ये अगर नॉर्थ की ओर है तो ये भी क्या करेगा, 90 डिग्री रोटेट होकर के ईस्ट बन जाएगा। ये अगर ईस्ट है तो 90 डिग्री रोटेट करके साउथ बन जाएगा। इसी प्रकार जो इनिशियल हमारा डायरेक्शन था वो भी किधर था, टूवर्ड्स ईस्ट था, तो ईस्ट भी रोटेट करके क्या बन जाएगा, साउथ बन जाएगा। इट मीन्स ये डायरेक्शन हो जाएगी आपकी साउथ। क्लियर, ये डायरेक्शन हो जाएगी साउथ। तो अगर हम बात करें उसके घर से उसके स्कूल की दिशा जो अभी हमें प्राप्त हो रही है उसमें भी परिवर्तन कितने डिग्री का होगा, उसमें भी 90 डिग्री का परिवर्तन होगा। किस दिशा में होगा, तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में होगा। तो अभी उसके स्कूल की जो दिशा हमें मिल रही है वो कौन सी मिल रही है, वो मिल रही है हमें साउथ वेस्ट। और साउथ वेस्ट में भी जब आप 90 डिग्री का रोटेशन करोगे तो आंसर क्या हो जाएगा, नॉर्थ वेस्ट। यानी कि उत्तर की अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। तो थोड़ा सा कॉन्सेप्ट पर बेस्ड क्वेश्चन है और इस प्रकार के प्रश्न आपके एग्जाम में बिल्कुल पूछे जा सकते हैं, तो आपको इन कॉन्सेप्ट पर भी बेहतर तरीके से कमांड होनी चाहिए। क्लियर, चलिए मूव ऑन करेंगे फटाफट से अगले प्रश्न पर। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो बोला जा रहा है Amit walks 35 feet towards north. Amit क्या करता है, उत्तर की ओर 35 फीट चलता है। क्लियर, आगे की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे बोला है turns right and walk 50 feet, यहां से दाएं मुड़ता है और कितना चलता है, 50 फीट। इसके बाद अगर मैं बात करूं turns right again and walk 65 feet, तो ध्यान दो ये 35 है तो 35 यहां तक हो जाएगा। एडिशनल हमें कितना चलना पड़ेगा, एडिशनल हमें चलना पड़ेगा 30, टोटल कितना हो गया 65। क्लियर, आगे की अगर हम बात करें तो बोला he turns left and walk 30 feet, यहां से वो अपने बाईं ओर मुड़ा और कितना चल गया, 30 feet. Finally he turns to his left and walk another 30 feet, यहां से फिर से वो अपने बाईं ओर मुड़ा और फिर से कितना चला, 30 फीट चला, यानी कि इस वाली रेखा के इस वाले बिंदु के पैरेलल आ गया। ठीक है, इस वाले बिंदु के पैरेलल आ गया। आगे की अगर मैं बात करूं तो यहां पे पूछा है in which direction is Aman from his starting point, यानी कि वह अपने प्रारंभिक बिंदु के सापेक्ष किस दिशा में है। तो मैंने कहा मैप कहां बनाएंगे, जिस दिशा के, जिस बिंदु के सापेक्ष हमसे दिशा पूछी जाए। और यहाँ पे जब हमने मैप बनाया तो मैप से हमें इस बिंदु तक पहुंचने के लिए कैसे मूव करना पड़ेगा, इस प्रकार से मूव करना पड़ेगा। यानी कि डायरेक्शन की अगर हम बात करें तो डायरेक्शन क्या आ जाएगा, ईस्ट, यानी कि ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा यहाँ पे, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर, फटाफट से मूव ऑन करेंगे यहाँ पे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
चलिए नेक्स्ट यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो बोला जा रहा है रॉय दो किलोमीटर पूर्व की ओर चलता है, यानी कि पूर्व की अगर हम बात करें तो ये हो गया आपका दो किलोमीटर। इसके बाद अगर हम बात करें फिर उत्तर पश्चिम में मुड़ जाता है। जब हमें सब डायरेक्शन में क्या करना होगा, टर्न लेना होगा। सीखिए, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। जब हमें क्या करना होगा, सब डायरेक्शन में टर्न लेना होगा, या एंगल के टर्म में अगर बोल दिया जाएगा 45 डिग्री राइट, 45 डिग्री लेफ्ट, इस प्रकार से आपको बोल दिया जाएगा, तो आप कैसे क्या करेंगे, स्ट्रक्चर को बनाएंगे। ठीक है, तब आपको स्ट्रक्चर कैसे बनाना है तो समझिए। दो किलोमीटर हम चले किधर, टूवर्ड्स ईस्ट, यानी कि पूर्व की ओर। जब आपको सब डायरेक्शन या फिर एंगल के फॉर्म में रोटेट करने के लिए बोला जाए तो जिस बिंदु से बोला जाए उस बिंदु पे आपको क्या कर लेना है, मैप बना लेना है। उस बिंदु पे क्या कर लेना है, मैप बना लेना है। तो आप क्या करोगे, पहले तो आप खुद से इसका स्ट्रक्चर बना लो, फिर उसके बाद इस तरीके को सीखो और देखो कि आप क्या गलतियां करते हैं। ठीक है, तो अगर हम बात करें यहाँ पे फिर उत्तर पश्चिम में मुड़ जाता है, तो यहां से अगर हम बात करें मैप बनाएंगे, तो अगर हमने मैप बनाया तो मैप में बताओ उत्तर पश्चिम कहाँ होगा, तो उत्तर पश्चिम आपका इधर होगा, यानी कि हमें रोटेट करना है किधर, उत्तर पश्चिम की ओर। और तीन किलोमीटर चलता है, यानी कि यहाँ पे हम चलेंगे कितना, तीन किलोमीटर। ठीक है, चलेंगे कितना, तीन किलोमीटर। इसके बाद की अगर मैं बात करूं तो बोला जा रहा है फिर दक्षिण की ओर मुड़कर पांच किलोमीटर चलता है। अब यहां से वो क्या करेगा, दक्षिण की ओर मुड़ेगा, तो यहाँ पे आप मैप बनाओगे और दक्षिण की ओर मुड़ करके कितना चलता है, पांच किलोमीटर चलता है। तो ये हम चल गए कितना, पांच किलोमीटर। आगे की अगर हम बात करें, वह फिर पश्चिम की ओर मुड़ता है और दो किलोमीटर चलता है। फिर से वह किधर मुड़ता है, पश्चिम की ओर मुड़ता है और दो किलोमीटर चलता है। तो ये हम मुड़ गए किधर, पश्चिम की ओर। ठीक है, आगे की अगर हम बात करें, अंततः वह उत्तर की ओर मुड़कर छह किलोमीटर चलता है और फाइनली क्या करता है, वो उत्तर की ओर मुड़ता है। तो ये पांच था तो छह की अगर हम बात करें तो इससे क्या होगा, ऊपर ही होगा। और अगर हम बात करें फाइनली वह अपने प्रारंभिक बिंदु से किस दिशा में है, तो ये हो गया उसका प्रारंभिक बिंदु। और प्रारंभिक बिंदु के सापेक्ष अगर उसकी दिशा हम देखेंगे यहाँ पे तो क्या आ जाएगा आपका, नॉर्थ वेस्ट, यानी कि आंसर की हम बात करें तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। क्लियर। तो बहुत ज्यादा यहाँ पे आपको बारीक कैलकुलेशन नहीं पूछेगा, जब आपसे एग्जाम में पूछेगा तो बेसिकली इसी प्रकार का क्वेश्चन पूछेगा। हमें क्या देना है ध्यान कि जब हम इस प्रकार का कोई रोटेशन लेंगे तो किस प्रकार से हमें स्ट्रक्चर बनाना है। क्लियर। चलिए बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं, यू आर फेसिंग ईस्ट, आपको बोला जा रहा है कि आपका मुख कहाँ है, पूर्व की ओर है। तो कोई एक बंदा जिसका मुख क्या है, पूर्व की ओर है, हम बात करेंगे सीधे यहाँ पे मैप के टर्म में। और एंगल पर रोटेशन पर बेस्ड आपको ये क्वेश्चन देखने को मिल रहा है, तो इसका मैं अलग अलग तरीका आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे आप आसानी से इस प्रश्न को क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं। ठीक है, तो एक तरीका डायरेक्ट और दूसरा तरीका मैप पर कैसे हम बना सकते हैं।
क्लियर। मैप की अगर मैं बात करूं, आपका मुख कहाँ है, टुवर्ड्स ईस्ट है। फिर बोला जा रहा है you turn 100 degree in the clockwise direction, तो हमें पता है कि यहाँ से यहाँ तक क्या हो जाएगा, 90 डिग्री हो जाएगा और यहाँ से 10 मोर डिग्री, ठीक है। फिर उसके बाद अगर हम बात करें तो फिर बोला जा रहा है and then 145 degree in anti clockwise direction, यानी कि यहाँ से आप जाएंगे 145 degree anti clockwise direction. Anti clockwise की अगर हम बात करें तो यहाँ से यहाँ तक पहुंचोगे 90, और उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ से यहाँ तक जाओगे तो 90 और बचा कितना आपका 45 डिग्री, तो आप पहुंच जाओगे कहाँ, टूवर्ड्स नॉर्थ ईस्ट, ठीक है। फिर उसके बाद आपसे बोला जा रहा है which direction are you facing now, तो आंसर हो जाएगा आपका क्या, नॉर्थ ईस्ट, यानी कि उत्तर पूर्व। अब इस प्रश्न को हल करने का और भी आसान तरीका क्या हो सकता है, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो जितना भी डाटा आपको क्लॉकवाइज डायरेक्शन का दिया हो और जितना भी डाटा एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन का दिया हो, दोनों को अलग अलग लिख लेना है। क्लियर। यानी कि दक्षिणावर्त दिशा में जो रोटेशन हुआ है और वामावर्त दिशा में जो रोटेशन हुआ है, दोनों को अलग अलग आपको लिख लेना है। तो अगर हम बात करें यहाँ पे क्लॉकवाइज डायरेक्शन तो कितना है, 100 डिग्री है, और एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन की हम बात करें तो कितना है, 145 डिग्री। अब हमें क्या कर लेना है, दोनों का डिफरेंस ले लेना है। दोनों का हम डिफरेंस लेंगे तो हमारे पास बचेगा एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन का 45 डिग्री। क्लियर। तो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन का अगर हमारे पास 45 डिग्री बच रहा है तो इनिशियल जो हमारा फेस था वो कहाँ था, टूवर्ड्स ईस्ट था। तो ईस्ट से जब आप 45 डिग्री रोटेट करोगे तो आपका जो फाइनल फेसिंग हो जाएगा वो कहाँ हो जाएगा, नॉर्थ ईस्ट की तरफ। क्लियर। तो ये हो ये हो जाएगा आपका बेस्ट अप्रोच, क्योंकि यहाँ पे मल्टीपल डाटा दिया हुआ हो सकता था, हो सकता था क्लॉकवाइज 100 डिग्री आपको रोटेट कराया, फिर से बोल देता क्लॉकवाइज में 150 डिग्री, है ना। इस प्रकार से आपको मल्टीपल डाटा दे देगा। तो आपको क्लॉकवाइज को अलग लिख लेना है, एंटी क्लॉकवाइज को अलग लिख लेना है और दोनों का क्या ले लेना है, डिफरेंस ले लेना। फाइनली जो बचेगा उसी डायरेक्शन में हमें क्या कर देना है, उतने डिग्री रोटेट कर जाना है या मूव कर जाना है। क्लियर। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। A person is facing north, he turns 225 degree in anti-clockwise direction. फिर से देख लो, 225 degree anti-clockwise direction हमें इसी प्रकार से लिख लेना है। फिर उसके बाद बोला है and then 90 degree in clockwise direction, तो ये हो गया आपका 90 डिग्री क्लॉकवाइज डायरेक्शन। फिर अब इन दोनों का क्या कर लेंगे हम, डिफरेंस ले लेंगे। इन दोनों का अगर हम डिफरेंस लेंगे तो यहाँ पे बचेगा कितना, तो यहाँ पे बचेगा आपका, इसमें से अगर हम बात करें 100 घटा देंगे तो बचेगा आपका 125 और माइनस कर देंगे तो बचेगा आपका 115, 135, ठीक है। 135 डिग्री हमारा बचा कितने का, क्लॉकवाइज का। इनिशियल अगर हम डायरेक्शन की बात करें तो नॉर्थ था, नॉर्थ से 135 डिग्री जब आप क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव ऑन करते हो तो आप किस दिशा में जाओगे, तो यहाँ से यहाँ तक आ गए 90, यहाँ से यहाँ तक आ गए तो कितना हो गया 45 और, यानी कि आंसर की अगर हम बात करें तो आंसर क्या हो जाएगा आपका साउथ ईस्ट, यानी कि दक्षिण यहाँ पे गलती से आपका साउथ ईस्ट होना चाहिए था, यहाँ पे गलती से आपका वेस्ट है। फिर से एक बार देख लेते हैं फटाफट से। टू टू ट्वेंटी फाइव था आपका, एंटी क्लॉकवाइज नाइन्टी था, तो डिफरेंस की अगर हम बात करें तो एंटी क्लॉकवाइज का बचेगा, सॉरी यहाँ पे हमें रोटेट करना है एंटी क्लॉकवाइज, बचा हमारे पास एंटी क्लॉकवाइज का 135 डिग्री। क्लियर। तो बंदा देख रहा था कहाँ, नॉर्थ, तो नॉर्थ से जब हम क्या करेंगे 135 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव ऑन करेंगे तो जो हमारा फाइनल डायरेक्शन आ जाएगा वो क्या आ जाएगा, साउथ वेस्ट, यानी कि ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए मूव ऑन करते हैं फटाफट से अगले प्रश्न पर। यूपी पुलिस एसआई 2021 की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है। यहाँ पे बोला जा रहा है a girl is facing north direction if she turns 59 degree in clockwise direction. तो अगर हम बात करें क्लॉकवाइज डायरेक्शन की तो कितना हो गया 59 डिग्री। उसके बाद and 31 degree in the same direction, तो अगेन यहाँ पे अगर हम बात करें तो 31 डिग्री फिर से क्लॉकवाइज डायरेक्शन। तो पूछा है which direction will she face now, तो इन दोनों का हमें क्या कर देना है, सम कर देना है, तो ये हो जाएगा आपका जीरो पाँच तीन आठ एक नौ, यानी कि नब्बे डिग्री हमें क्या कर देना है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव ऑन कर जाना है। डायरेक्शन की अगर हम बात करें तो नॉर्थ था, नॉर्थ से जब आप नब्बे डिग्री क्या करोगे, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करोगे तो आंसर हो जाएगा आपका ईस्ट, यानी कि डायरेक्शन मिल जाएगी आपको ईस्ट। क्लियर। तो इजी सा क्वेश्चन था। बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो अगेन यूपी जेल पुलिस 2021 की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है। If north east is called west, जितने भी एंगल पर बेस्ड क्वेश्चंस हैं, तो बोला जा रहा है यदि उत्तर पूर्व को क्या कह रहे हैं हम, वेस्ट कह रहे हैं, यानी कि उत्तर पूर्व को हम उत्तर पूर्व कह ही नहीं रहे, हम इसको क्या कह रहे हैं, वेस्ट कह रहे हैं। तो इसको हम अगर बात करें वेस्ट बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा बताओ, 135 डिग्री हमें रोटेट करना पड़ेगा एंटी क्लॉकवाइज। क्लियर। आगे की अगर मैं बात करूं तो बोला जा रहा है south west is called east, तो साउथ वेस्ट कहाँ है, तो साउथ वेस्ट आपका यहाँ है, और इसको हम क्या बोल रहे हैं, ईस्ट बोल रहे हैं, यानी कि यहाँ पे भी हमें कितना घूमना पड़ रहा है, 135 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज। क्लियर। इसके बाद यदि मैं यहाँ पे बात करूं तो बोला जा रहा है and north west is called south, और नॉर्थ वेस्ट को क्या बोल रहे हैं हम, साउथ बोल रहे हैं, यानी कि नॉर्थ वेस्ट ये, इसको साउथ बनाने के लिए भी हम क्या करेंगे, 135 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करेंगे। क्लियर। तो पूछा क्या जा रहा है यहाँ पे, आपसे पूछा जा रहा है then south will be called as, तो साउथ को क्या कहेंगे। तो इसको ऐसे समझिए, मैंने कहा यदि हम क्या कहते हैं मंडे इज कॉल्ड ट्यूसडे, यदि हम सोमवार को कहते हैं मंगलवार, ट्यूसडे इज कॉल्ड Wednesday, then what will be the day for Saturday? तो सैटरडे को हम क्या कहेंगे, यानी कि सोमवार को यदि हम मंगलवार कह रहे हैं, मंगलवार को हम बुधवार कह रहे हैं, तो शनिवार को क्या कहेंगे? तो आप कहेंगे शनिवार को हम लोग क्या कहेंगे, संडे या फिर रविवार। तो उसी प्रकार जब हम नॉर्थ ईस्ट को क्या बोल रहे हैं, वेस्ट बोल रहे हैं, हम यहाँ पे नॉर्थ वेस्ट को क्या बोल रहे हैं, साउथ बोल रहे हैं, और यहाँ पे अगर हम बात करें तो साउथ वेस्ट को बोल रहे हैं ईस्ट। हर एक डायरेक्शन में हम देख रहे हैं कि 135 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज हम बढ़ा करके या रोटेट करके डायरेक्शन कंसीडर कर रहे हैं। तो इसी प्रकार हमसे पूछा गया है साउथ के लिए, तो साउथ में भी हम क्या करेंगे, 135 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज क्या कर जाएंगे, रोटेट कर जाएंगे, तो हम पहुंचेंगे कहाँ, नॉर्थ ईस्ट। यानी कि आंसर की अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर एक बी क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर। चलिए अब यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है शेडो पर बेस्ड क्वेश्चन, यानी कि परछाई से संबंधित प्रश्न यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। तो इस प्रकार के प्रश्न पर बेस्ड कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स को हम लोग फटाफट से समझ लेते हैं। इससे पहले कि मैं क्वेश्चन को डिस्कस करूं, फटाफट से इस पर बेस्ड हम बेसिक कॉन्सेप्ट्स को समझ लेते हैं। तो जब हम बात करते हैं शेडो पर बेस्ड क्वेश्चंस की, तो यहाँ पे बेसिकली आपको दो केसेस देखने को मिलेंगे, एक मिलेगा आपको मॉर्निंग केस और एक मिलेगा आपको इवनिंग केस। इवनिंग केस की अगर हम बात करें तो सन कहाँ होगा आपका, टूवर्ड्स वेस्ट होगा, और मॉर्निंग केस की अगर हम बात करें तो सन कहाँ होगा, टूवर्ड्स ईस्ट होगा। अब हम बात करते हैं मॉर्निंग केस की। अगर मॉर्निंग में हमने कहा कोई एक व्यक्ति क्या है, ए है, और वो कहाँ देख रहा है, आपका उत्तर की ओर देख रहा है, तो उस व्यक्ति की जो परछाई है वो कहाँ बनेगी, उस व्यक्ति के बाईं ओर बनेगी। क्लियर। हमने कहा ए की परछाई कहाँ बनेगी, ए के बाईं ओर बनेगी। और अगर मॉर्निंग टाइम में कोई व्यक्ति कहाँ देख रहा है, साउथ की ओर देख रहा है, तो इस व्यक्ति की परछाई कहाँ बनेगी, व्यक्ति के दाहिनी ओर बनेगी। इतनी बात क्लियर। इसी प्रकार जब हमने कहा इवनिंग टाइम में कोई व्यक्ति कहाँ देख रहा है, उत्तर की ओर देख रहा है, तो उस व्यक्ति की परछाई कहाँ बनेगी, व्यक्ति के दाहिनी ओर बनेगी। और हमने कहा इवनिंग टाइम में यदि कोई व्यक्ति दक्षिण की ओर देख रहा है तो उस व्यक्ति की परछाई कहाँ बनेगी, व्यक्ति के बाईं ओर बनेगी। इतनी बात समझ में आई। हमने मॉर्निंग टाइम में कहा बताओ ए की परछाई ए के किधर बनेगी, तो आपने कहा ए की परछाई ए के बाईं ओर बनेगी। मैंने कहा बी की परछाई बी के किधर बनेगी, तो आपने कहा बी की परछाई बी के दाईं ओर बनेगी। अब मैंने आपसे यदि पूछा कि बताओ ए की परछाई बी के कहाँ बनेगी, ए की परछाई बी के रेस्पेक्ट में कहाँ बनेगी, तो ए की परछाई बी के रेस्पेक्ट में भी कहाँ बनेगी, बी के दाईं ओर बनेगी। इसी प्रकार जब हमने कहा बी की परछाई ए के रेस्पेक्ट में कहाँ बनेगी, तो आपने कहा बी की परछाई भी ए के रेस्पेक्ट में ए के बाईं ओर बनेगी। क्लियर। इसी प्रकार जब हम बात करते हैं इवनिंग केस की, तो हमने कहा ए की परछाई ए के कहाँ बनेगी, तो आपने कहा दाईं ओर बनेगी। मैंने कहा बी की परछाई बी के कहाँ बनेगी, तो आपने कहा बाईं ओर बनेगी। लेकिन जब मैंने पूछा कि बताइए ए की परछाई बी के कहाँ बनेगी, तो बी की परछाई अगर बी के बाईं ओर बन रही है, it means उसके सामने खड़ी व्यक्ति की भी परछाई कहाँ बनेगी, बी के बाईं ओर बनेगी। इसी प्रकार यदि मैं पूछूं कि बी की परछाई ए के रेस्पेक्ट में कहाँ बनेगी, तो ए की परछाई यदि ए के दाहिनी ओर बन रही है तो ए के सामने खड़े व्यक्ति की परछाई भी कहाँ बनेगी, ए के दाहिनी ओर बनेगी। क्लियर। बात कर लेते हैं प्रश्न की। <clears throat> प्रश्न की यदि मैं बात करूं तो बोला in a morning P and Q are facing towards each other at a crossing, ठीक है। केस क्या है, मॉर्निंग केस, हमें ये वाला मॉर्निंग केस कंसीडर करना है, ठीक है। If P shadow falls exactly to his left, ठीक है, पी की शेडो की अगर हम बात करें तो कहां बन रही है, पी के बाईं ओर बन रही है। इट मींस पी कहां देख रहा होगा, आप यहीं से अंदाजा लगा सकते हैं। ए की परछाई ए के बाईं ओर बन रही, कब, जब ए कहां देख रहा है, उत्तर की ओर, यानी कि पी की परछाई भी पी के बाईं ओर कब बनेगी, जब पी उत्तर की ओर देख रहा होगा। पूछा क्या है, then find which direction is Q facing ना, और दोनों आमने सामने खड़े, इट मींस क्यू कहां देख रहा होगा, दक्षिण की ओर देख रहा होगा। आंसर की अगर हम बात करें तो क्या हो जाएगा, साउथ। क्लियर। तो आसानी से आप इस प्रश्न का भी उत्तर दे सकते हैं। अब हम लोग चर्चा करेंगे यहाँ पर ब्लड रिलेशन पर आधारित प्रश्नों की या ब्लड रिलेशन पर बेस्ड क्वेश्चंस की, ठीक है। ब्लड रिलेशन यानी कि रक्त संबंध की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे भी कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स हम लोग जान लेते हैं, जिन पर हम लोग क्या करेंगे, जिससे हम लोग क्या करेंगे, ब्लड रिलेशन पर बेस्ड क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो ब्लड रिलेशन से संबंधित कुछ बेसिक जानकारी की हम लोग यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। तो ब्लड रिलेशन पर अगर बेस्ड मैं क्वेश्चंस की बात करूं तो बेसिकली आपको तीन प्रकार के प्रश्न देखने को मिलेंगे। पहला मिलेगा आपको फैमिली ट्री, ठीक है। दूसरे की अगर हम बात करें तो दूसरा मिलेगा आपको यहाँ पर पॉइंटिंग या फिर indicating form of blood relation, जिसमें आप देखेंगे कि किसी व्यक्ति की ओर इशारा करते हुए एक दूसरा व्यक्ति क्या करता है, उसके बारे में चर्चा करता है या उसकी तस्वीर की ओर इशारा करते हुए चर्चा करता है। और तीसरा आपको मिलेगा coded form of blood relation, जिससे आप लोग बहुत घबराते हैं, ठीक है। तो इन तीनों ही प्रकार के प्रश्नों को हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। अब ब्लड रिलेशन को हम यहाँ पे डिस्कस करें इससे पहले कुछ और बेसिक बातें हम जान लेते हैं, जैसे कि ब्लड रिलेशन में हम क्या करेंगे, रिलेशंस को रिप्रेजेंट करने के लिए कुछ साइन का यूज करेंगे। वो साइन कौन कौन से होने वाले हैं, यानी कि इस प्रकार से अगर हम बात करें वर्टिकल लाइन से, तो वर्टिकल लाइन से हम एक जनरेशन के गैप वाले रिलेशन को रिप्रेजेंट करेंगे, जिनमें आपके ऊपर में देखने को मिलेंगे मदर या फिर फादर, यानी कि माता या फिर पिता, और एक जनरेशन में देखने को आपको नीचे मिलेंगे सन या फिर डॉटर, यानी कि पुत्र या फिर पुत्री। क्लियर। इस प्रकार के अगर हम बात करें हॉरिजॉन्टल लाइन या स्ट्रेट लाइन से हम लोग रिप्रेजेंट करेंगे सेम जनरेशन के रिलेशन को, जिनमें यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा ब्रदर या फिर सिस्टर, और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा ब्रदर या फिर सिस्टर। क्लियर। इसी प्रकार हम डबल एरो से रिप्रेजेंट करेंगे किसको, मैरिड कपल्स को। डबल एरो से हम लोग रिप्रेजेंट करेंगे किसको, मैरिड कपल्स को, यानी कि विवाहित जोड़े को, जिनमें इधर आपको या तो मिलेगा हस्बैंड या तो मिलेगी वाइफ, इधर आपको मिलेगा या तो हस्बैंड या तो वाइफ। इधर अगर हस्बैंड मिल गया तो दोबारा इधर से हस्बैंड आपको नहीं मिलने वाला, ये अंडरस्टूड है कि इधर क्या हो जाएगी, वाइफ हो जाएगी। इधर अगर ब्रदर मिल गया तो इधर ब्रदर हो सकता है, दो भाई हो सकते हैं, दो हस्बैंड यहाँ पे नहीं होंगे, आपस में नहीं मैरिड शादी करेंगे, ठीक है ना।
इसी प्रकार अगर हम male members of the family की बात करें तो male member of the family को हम लोग यहाँ पे स्क्वायर या फिर प्लस से क्या करेंगे, इंडिकेट करेंगे। और female member of the family को हम लोग यहाँ पे सर्कल या फिर माइनस से क्या करेंगे, इंडिकेट करेंगे। तो इन बेसिक साइंस का हम लोग यूज करेंगे रिलेशंस को शो करने के लिए या रिप्रेजेंट करने के लिए। क्लियर? मूव ऑन करते हैं यहाँ पे सीधे हम लोग प्रश्नों पर। प्रश्न की यदि मैं बात करूं तो पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। यूपी पुलिस एसआई की परीक्षा 2021 में पूछा गया प्रश्न है। A is the spouse of B. अब स्पाउस का मतलब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जीवन साथी, यानी कि यहाँ पे आपको जेंडर क्लियर नहीं है कि इसमें से पति कौन है पत्नी कौन है, ये आपको यहाँ पे क्लियर नहीं होगा। यानी कि A is the spouse of B, यानी कि ए और बी क्या है, विवाहित जोड़े तो है, लेकिन इनमें से मेल कौन है फीमेल कौन है ये हम निर्धारित नहीं कर सकते। साथ ही साथ ब्लड रिलेशन में हम किसी के नाम से भी व्यक्ति का जेंडर निर्धारित नहीं कर सकते। ठीक है, आगे की अगर हम बात करें तो यहाँ पे बोला जा रहा है who has no female child, यानी कि बी के जितने भी संतान हैं सभी क्या हैं, मेल हैं। अगर संतान होगी तो क्या होगी, मेल होगी, यानी कि फीमेल नहीं है। ठीक है, आगे की अगर हम बात करें तो बोला जा रहा है C is the brother of D. C क्या है, डी का भाई है। तो यहाँ से किसका जेंडर क्लियर हुआ, तो यहाँ से जेंडर क्लियर हो गया सी का, यानी कि सी क्या है, डी का भाई है। अब डी सी की बहन भी हो सकती है और सी का भाई भी हो सकता है। C is the brother of D and E, D और ई का भाई है। ठीक है, तो ये तीनों भाई बहन होंगे, इतना तो क्लियर है। अब आगे की अगर हम बात करें तो यहाँ पे बोला जा रहा है हु, हु किसके लिए आया है, ई के लिए आया है। Who is the son of B. अब ई क्या है, बी का पुत्र है। तो ई यदि बी का पुत्र है और हमें पता है कि बी की कोई भी संतान महिला सदस्य नहीं है, इट मीन्स यहाँ पे डी का भी जेंडर क्लियर हो जाएगा कि डी भी क्या है, परिवार का पुरुष सदस्य है। साथ ही साथ सी के बारे में पहले ही क्लियर हो चुका है कि सी क्या है, परिवार का पुरुष सदस्य है। यानी कि ये तीनों क्या है, बी की संतानें हैं। आगे की यदि मैं बात करूं तो यहाँ पे पूछा जा रहा है how is D related to B, D B से किस प्रकार संबंधित है। तो यहाँ पे भी बच्चों को कंफ्यूजन होती है। पूछा है how is D related to B, तो आप यहाँ पे कंफ्यूज होते हैं, यानी कि एक में दिया गया है यहाँ पे पुत्र, एक में दिया गया है माता, एक में दिया गया है डॉटर यानी कि पुत्री। ठीक है, अब हमें बी का जेंडर क्लियर नहीं है, बी का जेंडर स्पेसिफाई नहीं किया गया। क्लियर? <clears throat> अच्छा, यहां से क्लियर हो जाएगा, <clears throat> यहां से क्लियर हो जाएगा। ए डी की माता नहीं है, ए यदि डी की माता नहीं, यहाँ पे बोला है A is not the mother of D. ठीक है, ए अगर डी की माता नहीं तो डेफिनेटली क्या हो जाएगा, पिता हो जाएगा और बी हो जाएगी माता। अब फिर भी यहाँ पे प्रश्न में आपको कंफ्यूजन बना रहता है, how is D related to B, D B से किस प्रकार संबंधित है। तो आप कंफ्यूज किस में होते हैं कि यहाँ पे आंसर माता करना है या फिर यहाँ पे सन करना है, यानी कि बेटा, ठीक है, या पुत्र। अब जिस व्यक्ति के संबंध में पूछा जाएगा तो यहाँ पे एक प्रश्न जिसकी चर्चा मैं बार बार करता हूं, फिर से आप लोगों को मैं रिकॉल कराना चाहता हूं। एक प्रश्न आपको हमेशा याद रखना है, कौन सा?
आप अपने पिता से किस प्रकार संबंधित हैं? ठीक है, how is you related to your father. Clear? आप अपने पिता से किस प्रकार संबंधित हैं? तो यहाँ तो आप गलती नहीं करते हो, यहाँ तो आपको कंफ्यूजन नहीं होती, यहाँ तो आप बाप नहीं बोल लेते हो, है ना। यानी कि अगर मैं आपसे कहूँ पहले कौन आया तो आप कहेंगे पहले बाप, लेकिन मैं बात कर रहा हूँ इस प्रश्न की, पहले आप। प्रश्न में क्या आया? पहले आप आया। मैं दुनिया की बात नहीं कर रहा हूँ कि दुनिया में कौन पहले आया। तो प्रश्न की अगर मैं बात करूँ तो पहले कौन आया तो कहेंगे पहले आप, ठीक है। तो पहले जब यहाँ पे आप देखने को मिला तो आप उत्तर किसके लिए करते हैं? अपने लिए करते हैं। यानी कि जो भी मेल मेंबर्स यहाँ पे इस वीडियो को वॉच कर रहे हैं, अगर मैं पूछूं आप अपने पिता से किस प्रकार संबंधित हैं, तो इन सभी का उत्तर क्या हो जाएगा? सन, यानी कि पुत्र। और जितनी भी, यानी कि जितने मेल मेंबर हैं, अगर मैं उनसे पूछूं आप अपने पिता से किस प्रकार संबंधित हैं, तो उन सभी का उत्तर क्या हो जाएगा? सन। और जितनी भी बंदियां इस सेशन को देख रहे हैं उन सभी का उत्तर क्या हो जाएगा? मून, यानी कि डॉटर, ठीक है। तो अगर हम बात करें तो बंदियां क्या उत्तर देंगी, यानी कि जितनी भी महिला सदस्य इस सेशन को वॉच कर रही हैं वो लोग क्या आंसर करेंगी? वो लोग आंसर करेंगी डॉटर। और जो भी पुरुष सदस्य या मेल मेंबर्स इस सेशन को देख रहे हैं वो लोग क्या आंसर करेंगे? वो लोग आंसर करेंगे सन। तो जब यहाँ पे आपने देखा कि पहले आप आया तो आपने उत्तर भी किसके लिए दिया? आपके लिए दिया। यहाँ पे पहले यू आया तो आपने उत्तर किसके लिए दिया? यू के लिए दिया। तो प्रश्न की अगर हम बात करें तो पूछ रहा है हाउ इज डी, तो पहले क्या आया? डी आया, तो आप उत्तर किसके लिए करोगे? डी के लिए करोगे। तो डी बी से किस प्रकार संबंधित है? तो डी संबंधित हो जाएगा पुत्र के रूप में। तो आंसर की अगर हम बात करें तो आंसर करोगे आप यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए। बात समझ में आई? यानी कि जिस भी व्यक्ति के बारे में पूछा जाएगा, जो भी व्यक्ति यहाँ पे आपको प्रश्न में पहले दिखाई देगा, हमें उसी के बारे में यहाँ पे आंसर देना है, उसी के बारे में हमें उत्तर करना है, ठीक है। बात समझ में आई? चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की, क्योंकि कई बार हम स्ट्रक्चर सही बनाने के बावजूद भी क्या करते हैं, गलती कर जाते हैं। बात करते हैं अगले प्रश्न की। राजस्थान पुलिस कांस्टेबल 2020 में पूछा गया प्रश्न है। बात करेंगे प्रश्न की, David is the grandson of Amit, Amit Anil, ठीक है। तो डेविड क्या है? ग्रैंड सन। अब ग्रैंड सन की बात करें तो पैटर्नल है या मैटरनल है ये हमें नहीं पता होता है। तो इसीलिए मैंने कहा कि दोनों ही लैंग्वेजेस पर हमारी कमांड बेहतर होनी चाहिए, जहां से हमें जो हेल्प मिलेगी वो हेल्प हम यहाँ पे लेते हुए चलेंगे। जैसे कि आप यहाँ पे हिंदी में देख सकते हैं कि पोता है, इट मीन्स अगर हम बात करें तो डेविड क्या है? अनिल का पैटर्नल ग्रैंडसन है, यानी कि उनके बेटे का बेटा है, जैसा कि हिंदी में यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। क्लियर? तो अगर हम बात करें यहाँ पे अनिल की, इट मीन्स अनिल का क्या होगा? कोई एक पुत्र होगा। अनिल का जेंडर हम अनिल के नाम से डिसाइड नहीं कर सकते।
इनका कोई एक पुत्र होगा और उसका भी पुत्र कौन है, डेविड है, तो डेविड क्या हो जाएगा, इनका ग्रैंड सन हो जाएगा, कौन सा वाला, पेटर्नल वाला। बात समझ में आई। आगे की अगर हम बात करें तो बोला है Roy is the brother of Arnab. Roy क्या है, अर्नब का भाई है, तो रॉय और अर्नब के बारे में यहाँ में कोई जानकारी नहीं, तो इसको हम अलग से लिख लेते हैं। रॉय क्या है, अर्नब का भाई है। आगे की अगर मैं बात करूं तो पूछा है how is Ritesh related to, अच्छा आगे यहाँ पे आपको जानकारी दिया है Roy is the brother of Arnab, फिर बोला है Ritesh is David's father. Ritesh क्या है, डेविड के पिता हैं, तो यहाँ हो जाएंगे ये रितेश। आगे की अगर हम बात करें तो पूछा how is Ritesh related to Anil, Ritesh का अनिल, अनिल से क्या संबंध है, तो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था, यहाँ पे या तो क्या हो जाएगा मदर, या तो क्या हो जाएगा फादर, और यहाँ पे या तो हो जाएगा सन या तो हो जाएगा डॉटर। यहाँ पे देखने को मिल रहा हमें सन, और पूछा क्या है कि अनिल, रितेश अनिल से किस प्रकार संबंधित है, यानी कि पहले रितेश आया तो जानकारी हमें किसके बारे में देना है, रितेश के बारे में, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी, यानी कि बेटा। इस जानकारी का कोई भी यूज प्रश्न में नहीं हुआ। बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो यहाँ पे बोला जा रहा है Ravali does not have any brother, यानी कि रावली का कोई भी भाई नहीं है, बहन हो सकती है, ठीक है, तो ये हो गई आपकी रावली। आगे की अगर हम बात करें तो बोला जा रहा है Girima is the wife of Arjun. Girima क्या है, अर्जुन की पत्नी है, तो ये हो जाएगा यहाँ पे गिरिमा, और ये क्या है, पत्नी है किसकी, अर्जुन की, तो ये हो जाएंगे अर्जुन, और अर्जुन की अगर हम जेंडर की बात करें तो ये हो जाएगा मेल। क्लियर। आगे की अगर मैं यहाँ पे बात करूं तो बोला जा रहा है Zakir is the husband of Malavi. Zakir क्या है, मलावी का हस्बैंड है, तो यहाँ पे हम लोग बना लेंगे मलावी को, और मलावी का हस्बैंड कौन हो जाएगा यहाँ पे, जाकिर। क्लियर। चलिए आगे की इंफॉर्मेशन पढ़ते हैं। बोला जा रहा है Chhaya is the daughter of Ravali. Chhaya क्या है, रावली की डॉटर है, तो ये रावली है और इनकी डॉटर कौन हो जाएगी, छाया। इसका जेंडर क्लियर हो गया, ठीक है। आगे की अगर मैं यहाँ पे बात करूं तो बोला जा रहा है Fatima is the daughter of Arjun. Fatima क्या है, अर्जुन की डॉटर है, तो यहाँ पे हम लोग बना लेंगे किसको, फातिमा को, तो ये हो गई फातिमा। फातिमा क्या है, अर्जुन की पुत्री है। आगे की अगर मैं यहाँ पे बात करूं तो Malavi is the mother of Ravali. Malavi क्या है, रावली की माता है, तो यानी कि यहाँ पे इसको हम क्या कर सकते हैं, अब रिलेट कर सकते हैं, यानी कि यहाँ पे ये हो जाएगा आपका रावली, और रावली की पुत्री कौन है, तो रावली की पुत्री है यहाँ पे छाया। क्लियर। अभी इस डाटा का हमारे पास कोई काम नहीं है, ठीक है। आगे की अगर हम बात करें, यहाँ पे बोला है Girima is the maternal aunt of Chhaya. Girima क्या है, मैटरनल आंट है छाया की, और स्टार्टिंग में ही बोल दिया गया था कि रावली के कोई भी भाई नहीं है। अब इस पूरे के पूरे स्ट्रक्चर को हम क्या कर सकते हैं, मर्ज कर सकते हैं। कैसे मर्ज कर सकते हैं, तो देखिए फटाफट से इसको थोड़ा सा हम छोटा करेंगे।
देखिए कैसे मर्ज कर सकते हैं। बोला जा रहा है फाइनल हमने यहाँ पे देखा Garima is the maternal aunt of Chhaya, यानी कि गरिमा क्या है, छाया की मैटरनल आंट है। इट मीन्स कि यहाँ पे हम इसको रावली की सिस्टर मान सकते हैं। ये हो जाएगा आपका कौन, रावली। रावली की बेटी कौन, छाया। और छाया की क्या हो जाएगी, मैटरनल आंट, यानी कि मौसी हो जाएगी। आगे की अगर हम बात करें तो यहाँ पे हमें रिलेट करना था मलावी जाकिर। तो मलावी और जाकिर क्या है, रावली के माता और पिता है। इट मीन्स गरिमा के भी माता और पिता होंगे, यानी कि यहाँ पे हम मलावी को रख सकते हैं और यहाँ पे हम जाकिर को रख सकते हैं, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा स्ट्रक्चर हमारा बन करके तैयार है। अब हम बात करेंगे प्रश्न की। तो प्रश्न पूछा गया how is Garima related to Zakir. Garima Zakir से किस प्रकार संबंधित है, तो गरिमा क्या हो जाएगी, जाकिर की पुत्री हो जाएगी, यानी कि आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि डॉटर। चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। Six members A B C D E and F of a family are travelling together, ठीक है। राजस्थान पुलिस 2020 की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है। B is the son of C, B क्या है, सी का पुत्र है। आगे की बात बोली जा रही है but C is not the mother of B, लेकिन सी माता नहीं है, तो माता नहीं है तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे पिता हो जाएगा। आगे की अगर हम बात करें तो A and C is a married couple, A और सी क्या है, मैरिड कपल है, क्लियर। ए और सी विवाहित जोड़े हैं। आगे की अगर हम बात करें तो बोला जा रहा है E is the brother of C, E क्या है, सी का भाई है, ये हो जाएगा आपका ई, क्लियर। आगे की यदि मैं बात करूं तो बोला जा रहा है D is the daughter of A, D क्या है, ए की पुत्री है, तो यहाँ पे लिख लेंगे हम डी, यानी कि डी क्या हो जाएगी, बी की बहन हो जाएगी, यानी कि ए की पुत्री है। आगे की अगर हम बात करें तो बोला जा रहा है F is the brother of B, और एफ क्या है, बी का भाई है, तो बी का भाई है मतलब डी का भी भाई है, क्लियर। तो इधर बनाओ इधर बनाओ कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आगे की अगर हम बात करें तो बोला है so how many male members are there in the family, तो परिवार में पुरुष सदस्यों की संख्या कितनी, तो एक दो तीन चार पांच, यहाँ पे एक मेल एक फीमेल है, ए यहाँ पे फीमेल हो जाएगी, ठीक है। C is not the mother, यानी कि सी फादर है तो ए क्या हो जाएगी, मदर हो जाएगी, ठीक है। तो पूछा है how many male members are there in the family, परिवार में पुरुष सदस्य कितने हैं, तो एक दो तीन चार, यानी कि आंसर की अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए, क्लियर। बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो बोला जा रहा है Aditi is the daughter of Sanket. Aditi क्या है, संकेत की डॉटर है, तो लिख लेते हैं ये हो गई अदिति, डॉटर किसकी है, संकेत की। संकेत का जेंडर यहां से डिसाइड नहीं होगा, ठीक है। अदिति संकेत की पुत्री है तो संकेत उसकी माता भी हो सकती है और पिता भी हो सकता है। Vritti is the daughter of Ankit, Vritti क्या है, अंकित की डॉटर है, इसको भी लिख लेते हैं, ठीक है। Vritti is the daughter of Ankit.
अंकित का जेंडर यहाँ से क्लियर नहीं होता है। आगे की अगर हम बात करें तो बोला है Kriti is the mother of Mahi. Kriti क्या है? माही की माता है। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं कृति को। तो कृति का तो जेंडर क्लियर हो गया, लेकिन माही का जेंडर क्लियर नहीं हुआ। ठीक है, आगे की अगर हम इंफॉर्मेशन की बात करें तो बोला जा रहा है नीता इज संकेत वाइफ, यानी कि नीता क्या है? संकेत की पत्नी है। तो ये हो जाएंगी नीता, पत्नी किसकी है? संकेत की, यानी कि संकेत हो जाएंगे इनके पति, और संकेत की यहाँ पे पुत्री कौन है? अदिति। तो इसको हम इस प्रकार से यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हैं। क्लियर। चलिए बात करते हैं आगे। आगे आपसे बोला जा रहा है Neeta is the mother in law of Vritti's mother Kriti, यानी कि कृति क्या है? वृत्ति की माता है, और नीता उसकी क्या है? मदर इन लॉ है। नीता यदि क्या है? कृति की मदर इन लॉ है, यानी कि कृति क्या है? वृत्ति की भी माता है। Neeta is the mother in law of Vritti's mother Kriti. <clears throat> ठीक है, अब ये अगर मदर इन लॉ हो गई, इट मीन्स इनका क्या होगा? एक बेटा होगा, जो कि मैरिड किसके साथ में होगा? कृति के साथ में होगा। तो ये हो जाएगी यहाँ पे कृति। अब देखो नीता यहाँ पे क्या हो गई? वृत्ति की माता कृति की मदर मदर इन लॉ, यानी कि इनकी बेटी कौन है? एक तो वृत्ति है और एक बेटा या बेटी कौन हो जाएगा यहाँ पे? माही, जिसका जेंडर हमें अभी तक क्लियर नहीं है। ठीक है, आगे की अगर हम बात करें, अच्छा यहाँ पे आदिति और संकेत बचे हुए हैं। ठीक है, तो आदिति हो गया, ये हो गया आपका संकेत, बचा हुआ है अंकित। तो अंकित अंकित की पुत्री कौन थी? वृत्ति थी। तो यहाँ पे कृति की भी पुत्री वृत्ति है, इट मीन्स यहाँ पे आ जाएगा आपका कौन? अंकित। क्लियर। बात कर लेते हैं अब प्रश्न की। स्ट्रक्चर हमारा बनकर के तैयार है। तो देखिए करना क्या होता है, जब भी आपको एग्जाम में इस प्रकार के डाटा दिए गए हो तो हमें अलग अलग उसको नोट करके लिख लेना होता है, और फिर जैसे ही हमें जानकारी मिलती है जिससे हम डाटा को मर्ज कर लेते हैं, तो मर्ज करके हमें एक प्रॉपर स्ट्रक्चर इस प्रकार से बना लेना होता है, और इसी पर बेस्ड हमें प्रश्नों के क्वेश्चन, जो प्रश्नों के आंसर है वो देने होते हैं। ठीक है, बात करेंगे पूछे गए प्रश्न की। पूछा जा रहा है which of the following statements is not correct, यानी कि दिए गए कथनों में से कौन सा वाला सत्य नहीं है या सही नहीं है। Ankit is the father of Mahi, Ankit क्या है? माही का पिता है, तो ये बिल्कुल सही है, यानी कि ये आपका एलिमिनेट हो गया। Vritti is the sister of Mahi, Vritti sister Mahi की सिस्टर है, ये वाला भी क्या हो गया? एलिमिनेट हो गया। Aditi is the daughter of Neeta, Aditi क्या है? नीता की पुत्री है, ये वाला भी क्या हो गया? एलिमिनेट हो गया। अब इसको आंख बंद करके आंसर मार्क करके चले आना था, आपको इसको आगे पढ़ने की जरूरत नहीं थी। वेरीफाई अगर करें तो बोला है Kriti is the daughter of Sanket, Kriti क्या है? संकेत की पुत्री है, तो कृति संकेत की पुत्री नहीं है, बल्कि क्या हो जाएगी? पुत्र वधु या बहू बोल सकते हैं। ठीक है, यानी कि डॉटर इन लॉ। बात करेंगे पंजाब पुलिस एसआई 2017 की परीक्षा में पूछे गए प्रश्न की, जो कि आपका pointed form of blood relation पर बेस्ड क्वेश्चन है। तो pointed form of blood relation पर बेस्ड जब हम प्रश्नों की चर्चा करते हैं तो यहाँ पे हमें ध्यान देना होता है वन वर्ड सब्सटीट्यूशन पर, यानी कि जो भी आपको यहाँ पे बातें कही गई हैं यदि उसको हम क्या कर पाते हैं, एक शब्द में परिवर्तित कर पाते हैं तो प्रश्न को बना पाना हमारे लिए आसान हो जाता है। जैसे मैंने कहा यदि परिवार का कोई पुरुष सदस्य, male member of the family, अगर क्या कहता है only son of my mother, मेरी माता का इकलौता पुत्र, यानी कि only son of my mother, clear, it means he is talking about himself, यानी कि वह अपने स्वयं के बारे में बात कर रहा है। इसी प्रकार जब कोई female member of the family क्या बोलती है, only daughter of my mother, मेरी माता की एकमात्र पुत्री, only daughter of my mother या फिर फादर, ठीक है, it means he is talking about herself, यानी कि वह अपने स्वयं के बारे में बात कर रही है, ठीक है। लेकिन जब हमने कहा कोई पुरुष सदस्य क्या कहता है, only daughter in law of my mother, मेरी माता की इकलौती बहू, यानी कि परिवार का कोई पुरुष सदस्य जब कहता है मेरी माता की इकलौती बहू, तो it means he is talking about, आप कहेंगे अपनी पत्नी के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा सावधान रहने की जरूरत है, यानी कि जब हम बात करते हैं pointed form of blood relation की, तो pointed form of blood relation में जब कभी भी आपको सी एन डी यानी कि निर्धारित नहीं किया जा सकता, can not be determined, data inadequate, आंकड़े अपर्याप्त, इस प्रकार के जब आपको विकल्प दिखाई देते हैं तो आपको क्या करना होता है, या फिर आइदर और वाले जो आपको विकल्प दिखाई देते हैं, तो ऐसे केसेस में आपको सावधान रहने की जरूरत होती है। ऐसे केसेस में आप क्या करेंगे, जो पॉसिबल रिलेशंस है उन पर भी आपको ध्यान देना होता है। जैसे मैंने कहा जब परिवार का पुरुष सदस्य कहता है मेरे माता का इकलौता पुत्र, तो आपको पता है वह अपने स्वयं के बारे में बात कर रहा है। इसी प्रकार जब परिवार के किसी महिला सदस्य ने कहा कि मेरी माता की इकलौती पुत्री, तो आपने कहा कि वह अपने स्वयं के बारे में बात कर रही है। मैंने जब कहा परिवार का कोई पुरुष सदस्य कहता है कि उसके माता की इकलौती बहू, तो आपने कहा वो अपनी पत्नी के बारे में बात कर रहा है, और पत्नी कहीं आपको ऑप्शन में दिया ही ना गया हो तब आप क्या करेंगे, तो आप कहेंगे प्रश्न ही गलत पूछ लिया है, ठीक है। तो समझिए, मैंने कहा, इसको मैं रख ही देता हूं क्योंकि आप लोगों को इसका स्क्रीनशॉट Pdf बना करके मिलने वाला है, ठीक है। चलिए, तो मैंने कहा जब परिवार का कोई पुरुष सदस्य कहता है मेरे माता की इकलौती बहू, तो इट मीन्स ये हो गया पुरुष, ये हो गया इसकी माता, और इसकी माता की इकलौती बहू, तो बताओ इसके भाई की पत्नी हो सकती है कि नहीं हो सकती है। ये हो गया परिवार का पुरुष सदस्य। अब बताओ ये महिला इस पुरुष से कैसे संबंधित है, तो आप कहोगे अब तो ये भाभी लग रही है, तो भाभी भी हो सकती है, क्यों? क्योंकि इकलौती बहू है, पुत्र इकलौता है ऐसा नहीं बोला गया, ठीक है। तो जो पॉसिबल रिलेशन होते हैं उन पर भी हमें थोड़ा सा ध्यान देने की जरूरत होती है प्रश्नों को बनाते टाइम, वो भी कब, जब मैंने आपको बताया है कि सी एन डी और इसके अलावा अगर मैं बात करूं डेटा इनएडिक्वेट या आइदर और वाले आपको ऑप्शंस देखने को मिलेंगे तब, ठीक है। चलिए अब आते हैं हम यहाँ पे प्रश्न पर। प्रश्न की अगर हम बात करें तो यहाँ पे कुछ और इंपॉर्टेंट बातें मैं बता देता हूँ आपको pointed form of blood relation से संबंधित, यानी कि pointing toward towards a man, pointing to a man, a woman said the daughter of his, यानी कि यहाँ पे जो हिज देखने को मिल रहा है आपको, जो हर देखने को मिलेगा, ठीक है, उसका, उसकी, इट मीन्स जिसके बारे में बात करी जा रही है उसके लिए लिखा हुआ होगा। और जब हम बात करेंगे आई या फिर माई, तो ये जो बंदा बता रहा होगा ये उसके बारे में आपको देखने को मिलेगा, जैसे कि यहाँ पे आपको माई देखने को मिल रहा है। हिंदी की अगर हम बात करें तो मेरा, मेरी और उसका, उसके, उसकी, इस प्रकार से आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो प्रश्न की यदि मैं बात करूं तो बोला जा रहा है एक आदमी की ओर इशारा करते हुए एक महिला ने कहा उसके पिता, यानी कि आदमी के पिता, ये हो गया आदमी मैन और आदमी के पिता, उसके पिता की पुत्री यानी कि इस आदमी की बहन, उसके पिता की पुत्री मेरी माँ की एकमात्र पुत्री है, यानी कि महिला की माता की एकमात्र पुत्री, तो महिला ये क्या हो जाएगी, स्वयं हो जाएगी। महिला की माता की एकमात्र पुत्री है अगर ये, तो ये महिला स्वयं हो जाएगी। यहाँ पे अगर हम बात करें उस महिला का पति उस पुरुष से किस प्रकार संबंधित है, यानी कि इस महिला के अगर हम पति की बात करें तो ये उस पुरुष से किस प्रकार संबंधित है, तो महिला के पति की अगर हम बात करें तो ये इनकी बहन हो गई और ये बहन का हस्बैंड यानी कि क्या हो जाएगा, brother in law, sisters husband, brother in law कह सकते हैं या सिस्टर्स हस्बैंड कह सकते हैं, बहन का पति, ठीक है। बात करेंगे अगले प्रश्न की। Pointing to a photograph of a boy, यानी कि एक लड़के की चित्र की ओर इशारा करते हुए, एक लड़के की तस्वीर की ओर इशारा करते हुए निखिल ने कहा वह मेरी माँ, यानी कि मेरी किसके लिए आया, निखिल के लिए आया, निखिल की माँ की सास, तो ये हो गई निखिल की माता, और इनकी सास कौन हो जाएगी, तो हो जाएंगी इनके हस्बैंड की माता, यानी कि निखिल की दादी, ठीक है।
सास की बेटी के इकलौते भाई, अब सास की बेटी यानी कि निखिल की बुआ के इकलौते भाई यानी कि निखिल के पिता का बेटा है यानी कि निखिल का भाई है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तस्वीर में लड़का निखिल से किस प्रकार संबंधित है, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी यानी कि निखिल का भाई। फिर से समझ लीजिए, निखिल की माता की सास की इकलौती बेटी के इकलौ की बेटी के इकलौते भाई का बेटा है। तो निखिल की माता ये हो गई, निखिल की माता की सास यानी कि निखिल की दादी हो गई, निखिल की दादी की पुत्री यानी कि निखिल की बुआ हो गई, के इकलौते भाई यानी कि निखिल के पिता हो गए, का बेटा यानी कि निखिल का भाई हो गया। ठीक है, तो आंसर की अगर हम बात करें तो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। अब आप कहेंगे निखिल स्वयं भी तो हो सकता था, तो बिल्कुल हो सकता था। अगर निखिल हिमसेल्फ का एक ऑप्शन आपको दिया गया होता तो वो आपका एक विकल्प बन सकता था। अगर सीएनडी दिया गया होता तो वहां पे सीएनडी का एक विकल्प बन सकता था, क्योंकि वो तस्वीर निखिल की खुद की हो सकती थी। ठीक है, चलिए आगे की अगर हम बात करें तो यहाँ पे बोला जा रहा है एक तस्वीर की ओर इशारा करते हुए रोहन ने कहा वह मेरे दादा, यानी कि हो गए रोहन, रोहन के पिता के पिता क्या हो जाएंगे, रोहन के दादा हो जाएंगे, के इकलौते पुत्र यानी कि रोहन के पिता हो जाएंगे, की पुत्री यानी कि रोहन की बहन हो जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पे पूछा गया है रोहन तस्वीर में दिख रहे व्यक्ति से किस प्रकार संबंधित है, तो या तो यहाँ पे हो जाएगा भाई या तो हो जाएगा यहाँ पे बहन। अब यहाँ पे भाई का ऑप्शन दिया नहीं है, सॉरी बहन का ऑप्शन दिया नहीं, it means option number B का हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। तो कैसे किया, यहाँ पे रोहन के दादाजी के इकलौते पुत्र कौन हो गए, रोहन के पिता हो गए, की पुत्री यानी कि रोहन की कौन हो गई, बहन हो गई। और अगर हम बात करें रोहन की तो रोहन तस्वीर में दिख रहे व्यक्ति से किस प्रकार संबंधित है, तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे ब्रदर। बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की, जो कि आपका coded form of blood relation पर बेस्ड क्वेश्चन है। तो ऐसे प्रश्नों में हमें क्या करना होता है, तो जो अभी तक की जानकारी हमने सीखी है उसी जानकारी का यूज करके हम यहाँ पे बनाएंगे। इसके भी मैं आपको फटाफट से दो अप्रोचेस बता दे रहा हूँ। तो अगर मैं दो अप्रोचेस की बात करूं तो एक तो हम फैमिली ट्री से बना सकते हैं। कैसे बना सकते हैं, जैसे प्लस बी का मतलब क्या है, ए प्लस बी का मतलब है A is the father of B, यानी कि ए प्लस बी की जब हम बात करते हैं तो ए क्या है, बी का पिता है। ठीक है, प्लस का अर्थ हो गया यहाँ पे पिता, प्लस का मतलब हो गया फादर। फिर उसके बाद बोला जा रहा है एट द रेट का मतलब क्या है, ए बी का भाई है, एट द रेट का मतलब हो जा रहा है ब्रदर। आगे की अगर हम बात करें तो यहाँ पे बोला जा रहा है ए एंड बी का अर्थ है क्या, बेटी यानी कि डॉटर। आगे की अगर मैं बात करूं तो बस केवल यहाँ पे तीन ही आपको साइन दिए गए हैं। ठीक है, तो केवल और केवल हमें ध्यान देना होता है क्या कि फर्स्ट पर्सन का रिलेशन सेकंड पर्सन के रिस्पेक्ट में दिया गया है या फिर सेकंड पर्सन का रिलेशन फर्स्ट पर्सन के रिस्पेक्ट में दिया गया है। जैसे हमने कहा ए प्लस बी का अर्थ क्या है, ए बी का भाई है, यानी कि पहला वाला व्यक्ति क्या होगा, दूसरे से किस प्रकार से संबंधित है, यह जानकारी दी गई है। और कई बार आपको देखने को मिलेगा ए प्लस बी का अर्थ क्या है, बी ए का भाई है, मतलब दूसरा वाला व्यक्ति क्या हो जाएगा, पहले व्यक्ति से किस प्रकार संबंधित है, ऐसी जानकारी आपको दी हुई होगी।
बेसिकली आपके एग्जाम में जो पूछा जाता है वो how is first person related to second person पर बेस्ड आपको क्वेश्चन देखने को मिलता है, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे अप्रोच की मैं बात करूं तो दो तरीके हैं अपने पास, एक तो फैमिली ट्री और एक डायरेक्ट वाला तरीका। डायरेक्ट वाले तरीके में क्या करना है, जब first person is related with second person करके आपको जानकारी दी गई होगी तो आपका जो मूवमेंट है वो कैसा होना चाहिए, वो आपका राइट टू लेफ्ट होना चाहिए। प्रश्न में अगर हम बात करें तो पूछा किसके बारे में, how is S related to P, नहीं पूछा है आपसे, then how is P related to V, P V से किस प्रकार संबंधित है, ठीक है। तो हमें बताना है पी के बारे में। अब यहां से हम मूवमेंट करना शुरू करेंगे तो ये हो जाएगी इनकी पुत्री, ये हो गई पुत्री की भी पुत्री, तो यानी कि पुत्री की पुत्री कौन हो जाएगी यहाँ पे, ग्रैंड डॉटर हो जाएगी। फिर उसके बाद यहाँ पे देखने को मिल रहा है एट द रेट, पूछा क्या था, हाउ इज पी, ठीक है। फिर यहाँ पे एट द रेट का मतलब क्या है, भाई, यानी कि ये क्या हो गया, ग्रैंड सन हो गया। और प्लस का अर्थ क्या है, फादर, यानी कि ग्रैंड सन के फादर, तो ग्रैंड सन के फादर क्या हो जाएंगे यहाँ पे, सन इन लॉ हो जाएंगे, यानी कि दामाद हो जाएंगे। ऑप्शन की अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। कैसे बनाया हमने, देखो ये हो गई इनकी पुत्री, अब ये हो गई पुत्री की भी पुत्री, और ये हो गया उसका भाई, और ये हो गया उसके पिता, समझिए। तो ये इनकी बेटी हो गई, बेटी की बेटी कौन लगेगी, तो लगेगी इनकी ग्रैंड डॉटर, ग्रैंड डॉटर का भाई है तो क्या लगेगा, ग्रैंड सन लगेगा। कौन सा वाला ग्रैंड सन लगेगा, तो ये लगेगा आपका, अगर हम बात करें पुत्री का पुत्र, यानी कि आप इसको बोल सकते हैं नाती, ठीक है। और इसकी अगर हम बात करें तो ये इनके पिता यानी कि ये क्या हो जाएंगे, वी के दामाद हो जाएंगे। आंसर की हम बात करें तो सन इन लॉ। एक अप्रोच ये होगा जिसको आप डायरेक्ट बना सकते हैं। दूसरे अप्रोच की अगर हम बात करें तो फैमिली ट्री से, कैसे, यहाँ पे अगर हम बात करें फैमिली ट्री से तो ऐसे बना सकते हैं, पी प्लस आर का मतलब क्या है, पी आर का पिता है तो ये हो जाएगा पी, ये हो जाएगा आर, ठीक है। R at the rate Q का मतलब क्या है, आर क्यू का भाई है तो ये हो गया आर, ये हो जाएगा क्यू, क्लियर। अब यहाँ पे अगर हम बात करें क्यू एंड टी का मतलब क्या है, क्यू पुत्री है किसकी, टी की, तो यहाँ पे टी और पी क्या हो जाएंगे, मैरिड कपल हो जाएंगे, ठीक है। और ये हो गई पुत्री, मतलब इसका जेंडर हो गया क्लियर। आगे की अगर हम बात करें एंड का मतलब क्या है, टी पुत्री है किसकी, वी की, तो यहाँ पे हो जाएगा आपका वी। अब आप देख सकते हैं कि इनकी पुत्री है, पुत्री का ये हस्बैंड है, तो पुत्री के हस्बैंड यानी कि बेटी के हस्बैंड को आप क्या बोलेंगे, तो बेटी के हस्बैंड को बोलेंगे सन इन लॉ या फिर दामाद, क्लियर। चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो अगेन आप देख सकते हैं how is first person related with second person आपको हर जगह दिया गया है, यानी कि P is the father of Q, यहाँ पे आपको दिया गया है again P is the daughter of Q, और लास्ट में भी आपको दिया गया P is the son of Q, ठीक है। तो यहाँ पे भी बेसिकली आपके तीन साइन यूज हुए हैं। एक तो हुआ आपका मल्टीप्लाई जिसका मतलब क्या है वाइफ, एक आपका यूज हुआ है डिवाइडेड बाय जिसका मतलब है डॉटर, और एक आपका यूज हुआ है माइनस, जिसका मतलब है सन यानी कि पुत्र। क्लियर। बात कर लेते हैं प्रश्न की। प्रश्न पूछा जा रहा है how is E related to I, E I से किस प्रकार संबंधित है। तो डिवाइडेड बाय का अर्थ यहाँ पे देखो क्या दिया गया, डिवाइड यहाँ पे बना देता हूँ, चलो यहीं पे स्पेस है, यहीं बना देते हैं जिससे आप लोगों को ये दिखता रहे। तो डिवाइडेड बाय का अर्थ क्या है, डॉटर यानी कि इनकी हो गई पुत्री, माइनस की अगर हम बात करें तो मतलब पुत्री का पुत्र यानी कि ग्रैंडसन, और यहाँ पे अगर हम बात करें प्लस मल्टीप्लाई, ओके चार साइन है, प्लस का मतलब क्या है यहाँ पे, प्लस का मतलब है फादर, इसको भी लिख लेते हैं, ठीक है। चलिए तो प्लस की अगर हम बात करें तो ये हो जाएंगे फादर यानी कि इनके हो जाएंगे सन इन लॉ। आगे की अगर हम बात करें डिवाइडेड बाय, डिवाइडेड बाय का मतलब क्या है, डॉटर, ठीक है। अब समझिए ये हो गई इनकी पुत्री और ये पुत्री का पुत्र यानी कि क्या हो जाएगा, ग्रैंडसन हो जाएगा, और ये पुत्र के पिता हो गए यानी कि क्या हो जाएंगे, आई के दामाद हो जाएंगे, और ये दामाद की बेटी यानी कि क्या हो जाएगी, ग्रैंड डॉटर हो जाएगी। पूछा किसके लिए गया है, पूछा how is E related to I, यानी कि उत्तर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी। तो प्रश्न किसी भी प्रकार का हो, चाहे वो आपका कोडेड फॉर्म पर बेस्ड क्वेश्चन हो या फिर आपके फैमिली ट्री पर आधारित क्वेश्चन हो या फिर pointed form of blood relation पर बेस्ड क्वेश्चन हो। डायरेक्शन की अगर हम बात करें तो एंगल पर बेस्ड आपका क्वेश्चन हो, शेडो पर बेस्ड आपका क्वेश्चन हो, बेसिक डायरेक्शन एंड डिस्टेंस पर बेस्ड क्वेश्चन हो, ठीक है, आसानी से आप बना सकते हैं। केवल और केवल आवश्यकता है तो आपको कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स को नोट, अ, नोट करके लिख लेने की, उसको समझ लेने की और साथ ही साथ कुछ प्रश्नों के अभ्यास कर लेने की। तो जैसा कि मैंने कहा कि आपको इसको जिद बना लेना है, इस बार वर्दी आपको लेकर के रहना है, वर्दी की शान आपको रखनी है, अपनी सफलता और जो आपके सपने हैं उसकी पूर्ति के लिए आपको हर संभव प्रयास करना है, उसमें कोई भी हमें कसर नहीं छोड़नी है। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग भी हमारे साथ साथ पूरी तरीके से डेडिकेटेड हैं इस वर्दी के लिए और पू-, पूर्ण रूप से समर्पित हैं और मेहनत करते हुए चल रहे हैं। तो इसी, अ, होप के साथ कि आप लोग इस बार वर्दी लेंगे, इस बार आप लोग क्या करेंगे, अपने माता-पिता की, अपने सपनों की पूर्ति के लिए क्या करेंगे, शान बढ़ाएंगे और साथ ही साथ Competition Community का भी आप लोग यहाँ पे क्या करेंगे, नाम रोशन करेंगे। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में कुछ और टॉपिक्स के साथ। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।